मैं बहुत आभारी हूँ आप सब का, कि आप यहाँ पर इतनी बड़ी संख्या में उपस्थित हैं, मुझे आप से कुछ बात कहने का संबाद करने का मौका मिल रहा है। आप सब मेरे बारे में जानते हैं कि मैं हिंदी भाषी हूँ, मुझे मराठी बोलना नहीं आता, मैंने अभी थोड़ा मराठी पढ़ना सीखा है और मराठी कोई बोले तो मैं समस्ता हूँ, बोलना शायद थोड़े दिमन मैं सीखूँगा, फिर आपके बीच मराठी में व्या व्यासिती जो है आज की, उसको ध्यान में रखकर हम लोग पिछले कई वर्षों से आजादी बचाओ आंदोलन चलाते हैं, उस आंदोलन का परिचे आप सबको है, ये आजादी बचाओ आंदोलन 1984 में यूनियन कारबाइट की दुरगटना के बाद शुरू हुआ था, 22,000 लोग मरे थे, उन 22,000 लोगों की मरत्यों के बाद हम लोगों ने आजादी बचाओ आंदोलन शुरू किया था, और जब ये आंदोलन शुरू किया था, तो उस समय उसका एक लक्ष था, और लक्ष ये था, कि जिस अमरीकी कमपनी ने भोपाल शहर के 22,000 लोगों का खू क्योंकि जिस अमरीकी कमपनी ने ये दुरगटना की थी, उस अमरीकी कमपनी को भारत सरकार कोई सजा नहीं दे पाई थे, भारत सरकार ने तो उस अमरीकी कमपनी के साथ एक समझोता कर लिया था, और उस समझोते के आधार पर यूनियन कारबाइट कमपनी को माफ कर दिया तब हम लोगों ने उस अमरीकी कंपोनी को भगाने का एक अभ्यान शुरू किया, जिसमें हम सफल रहे और हमने उस यूनियन कारबाइट कंपोनी को भगा दिया था, बाद में यूनियन कारबाइट जैसी ही एक और अमरीकी कंपोनी को हमने भगाया था, उस अमरीकी कंपोनी क के लिए आई थी उसका गाजिस्थान में अलवर जिले में बहुत बड़ा प्रोजेक्ट लगने वाला था जिस प्रोजेक्ट में वो कंपनी हर दिन चार करोड लीटर दारू बनाने वाली थी आप जानते हैं राजिस्थान में भयंकर पानी का संकट रहता है तो जिस छेत्र में पानी नहीं मिलता पीने को वहां एक अमरीकी कंपनी का दारू फैक्टरी बने और उसमें चार करोड लीटर दारू रोज बने और वो बाजार में बिके तो वो हमें मनजूर नहीं था हमने उस कमपनी को भी महां से भगा दिया था तो ऐसी कई-कई अमरीकी कमपनीों को भारत से भगाने का एक अभियान इसी का नाम है आजादी बचाओ आंदोलन इसी आंदोलन में मैं लगा हुआ हूँ पिछले कई वर्षों से बात में हमें एक बात का और एहसास हुआ और वो ये बात का एहसास हुआ कि सिर्फ अमरीकी कमपनीों को ही भारत से भगाने का काम हम करेंगे तो इससे कोई बात नहीं बनेगी क्योंकि अमरीका के अलावा भी बहुत सारे दूसरे देशों की कमपनीया अपने देश में है योरोप की कमपनीया है जापान की हैं, जर्मनी की हैं, फ्रांस की है तब हम लोगों ने एक और अभियान शुरू किया 1991 के साल से कि सभी परदेशी कमपनीयों को भारत से भगाना फिर बाद में हम लोगों को एक और जानकारी मिली कि अगर सभी परदेशी कमपनीया भारत से भाग जाएं तो भी अपने देश में कुछ ऐसी समस्याएं हैं जिनका समाधान पूरा नहीं होगा तो हम लोगों ने फिर देश की समस्याओं का अध्यन करना शुरू किया और उन समस्याओं के समाधान को जब हम समझ पाए पिछले दस वर्षों में तो हमको ऐसा लगा कि भारत काफी कुछ परदेशी हो गया है हमारे देश का काफी कुछ परदेशी करण हो गया है संस्कृती के इस्तर पर हो गया है अर्थ व्यवस्था के इस्तर पर हो गया है राजनीत के इस्तर पर हो गया है हमारे विचारों में परदेशी पन आ गया है पहनावे में काफी कुछ परदेशी पन आ गया है और अभी तो आप उससे भी गहरी बात अगर मैं कहूं हमारी माननिताओं में परदेशी पन आ गया है अब जब किसी राष्ट और समाज की माननिताएं बदलने लगती हैं परदेशी पन उन में आ जाता है तो संकट बहुत गहरा होता है तो हम लोगों को ऐसा लगा कि भारत की जो माननिताएं हैं भारतियता वाली स्वदेशी माननिताएं जो हैं उनके आधार पर संपूर भारत वर्ष का फिर से निर्मान करें ऐसे एक काम के लिए ऐसी एक कलपना के साथ हमने ये आंदोलन शुरू किया है और इस आंदोलन के पीछे की जो भूमिका है वो एक ही वाक्य में मैं कहना चाहता हूँ आजादी बचाओ आंदोलन एक ऐसा आंदोलन है जो संपूर भारत को भारतियता के आधार पर भारत की माननिताओं के आधार पर पूरे राश्ट्र को फिर से इस्थापित करने का आंदोलन है अब ये भारतियता की जो माननिता हैं और हमारी जो परिस्थती है आज की उसमें काफी कुछ मुश्किलाद है तो आज की परिस्थिती परदेशियत वाली है विदेशी बन वाली है और हम भारतियता की बात कर रहे हैं तो कई लोग तो कहते हैं कि राजी भाई आप कहीं मुर्खता का काम तो नहीं कर रहे हैं आप तो बहाओ के विरुद्ध काम कर रहे हैं प्रवाह एक दिशा में हैं और आप उसके उल्टी दिशा में काम कर रहे हैं तो मैं उनको बहुत विनम्रता से कहता हूं कि हाँ, बहाओ के विरुद्ध काम करने में ही तो मज़ा आता है बहाओ के साथ अगर काम करें तो वो तो कोई भी कर सकता जो अनोखे काम होते हैं दुनिया में वो ऐसे ही होते हैं तो कुछ ऐसी ही कोशिश हम कर रहे हैं भारत की आज की परिस्थिती और आज की परिस्थिती से निकलने वाले प्रशन और उनका समाधान यही तीन बात हैं मैं आपके सामने रखने की कोशिश करूँगा बहुत बार आपने मेरे व्याख्यान सुने हैं आज कुछ अलग बात आप से कहूंगा जो पहले की किसी व्याख्यान में मैंने नहीं कही क्योंकि कई लोगों की मांग है कि राजी वह आज आप कुछ नई बात कहिए तो कुछ नई बात भी आप से शेयर करने की कोशिश करूँगा और अब मैं मेरा व्याख्यान एक बिल्कुल नई घटना से शुरू करता हूँ अभी थोड़े समय पूर्व हमारे भारत देश में एक जन संख्या का सर्वेक्षण हुआ था लोक संख्या सर्वेक्षण जिसको कहते हैं अंग्रेजी में अगर एक शब्द आप उसको कहें तो सैंसस हर दस वरस में भारत देश में सैंसस होता है सैंसस माने पूरे देश की लोक संख्या की परिस्थती क्या है उसके बारे में सरकार माहिती लेती है फिर हमारे देश की सरकार का जो माहिती खाता है और उसके साथ एक स्टेटिस्टिकल डिपार्टमेंट दोनों मिलकर एक बुकलेट प्रकाशित करते हैं और वो बुकलेट पूरे देश में परिस्थती क्या है वो बताती है तो फरवरी मार्च के महीने में इसी वर्ष माने सन 2001 में सेंसस हुआ शायद आपको याद होगा आपके घर में कुछ सरकारी खाता के करमचारी आये होंगे जिनोंने आपसे कुछ प्रशन पूछे होंगे और उन प्रशनों का जवाब आपने दिया होगा उसके आधार पर वो सेंसस पूरे देश में चला ये सेंसस जब पूरा हुआ तो सरकार ने पूरे देश के सामने कुछ माहिती दी उसमें से कुछ माहिती मैं आपसे कहना चाहता हूँ पहली माहिती ऐसी मिली कि 101 कोटी की लोग संख्या हमारे देश में हो गई है दूसरी माहिती ये मिली कि 101 कोटी की लोग संख्या में 45 कोटी लोग ऐसे हैं जो बहुत गरीब है और इतने गरीब हैं जिनको दो समय खाने के लिए रोटी नहीं है 45 कोटी लोगों तीसरी माहिती उस सेंसस में ये मिली कि जो 45 कोटी लोगों की भयंकर गरीबी अपने देश में है इन 45 कोटी लोगों में 25 कोटी लोग इतने गरीब है जिनके पास एक दिवस में खर्च करने के लिए पांच रुपया नहीं है पांच रुपय प्रतिव्यक्ति नहीं है एक दिवस में खर्च करने के लिए एक रुपया नहीं है और पांच कोटी लोग तो इतने गरीब हैं अपने देश में जिनके पास एक दिवस में खर्च करने के लिए 50 पैसा भी नहीं ये हमारी सरकार की माहिती है जो बताती है और आप जानते हैं कि सरकार माहिती देती कम है छुपाती जादा है तो अगर इस माहिती को सच्चा मानना हो तो इसमें कुछ और बढ़ोतरी करनी होगी जैसे सरकार ने कहा कि 45 कोटी लोग हैं जो गरीबी के रेखा के नीचे हैं मुझे ऐसा लगता है कि हो सकता है 60-70 कोटी लोग हो गरीबी के रेखा के नीचे क्योंकि अमीरी की रेखा के ऊपर रहने वालों की संख्या तो एक या दो कोटी है इस देश में और उस से 94 कोटी लोगों की परिस्थिती स्टेश में कोई बहुत अच्छी नहीं कहीं जा सकती मेरे अनुमान से सरकार तो कहती है कि 45 कोटी लोग ही बहुत गरीब है एक माहिती और देता हूं उसी सेंसस की रिपोर्ट में सरकार ने बताया कि संपूर भारत वर्ष में 25 कोटी परिव और 101 कोटी की लोग संख्या में जो 25 कोटी परिवार हैं उनमें से करीब करीब अगर ऐसा माना चाहिए कि एक परिवार में 5 लोग रहते हैं ऐसा सरकार का अनुमान तो 25 कोटी परिवार पूरे देश में हैं अब इन 25 कोटी परिवारों की परिस्थिती क्या है आपको याद ह कोई मेंबर काम करता उसके साथ दूसरा कोई करता तीसरा कोई काम करता है आपके घर में टीवी है की नहीं है यह सब माहिती उन्होंने लिती वही सब माहिती अब tabulation होने के बाद आई है तो 25 कोटी परिवारों में 11 कोटी परिवार ऐसे हैं जहां संडास की कोई व्यवस्था नहीं है सरकार की माहिती के अनुसर 11 कोटी परिवारों में संडास की व्यवस्था नहीं है उन परिवारों की माताओं बहनों को संडास के लिए सड़क के दोनों बाजू बैठना पड़ता है मैं पूरे देश में एक एक गाओं से दूसरे गाओं घूमता हूँ मुझे बहुत दुख होता है कि जब मैं किसी गाओं में जाता हूँ और मेरी गाड़ी की हेड लाइट सड़क पर पड़ती है तो किसी बहन को, किसी माता को खड़े होना पड़ता है फिर मेरी गाड़ी गुजर जाने के बाद फिर बैठना पड़ता है कोई मुझसे पूछते राजिवाई आपकी जिंदगी में सबसे खराब समय कौन सा होता, वोइ समय में सबसे खराब मानता, मैं मेरे ऊपर यही सोचता रहता हूं कि मैं किस देश में पैदा हुआ, जिस देश की माताओं बेहनों को, उनकी जिंदगी के नितान तो निजी अभी थोड़े दिन पूर्व मेरी एक नेता से बात हुई एक मंत्री महुदे से बात हुई उन्होंने कहा कि राजी भाई हम तो हर एक परिवार को कहते हैं कि आप 400 रुपई लगाओ तो हम आपके घर में संडास की व्यवस्था करें तो मैंने उनसे कहा कि भाईजान 400 रुप यह तो लोक संख्या के बारे में मैंने कहा अब इसके साथ एक और महिती मैं आपसे शेयर करना चाहता हूँ अपने देश में 5,76,000 गाओं हैं कुल मिलाकर संपूर भारत में इन 5,76,000 गाओं में लगवग 2,75,000 गाओं ऐसे हैं जहां पीने का शुद्ध पानी नहीं प्योर ड्रिंकिंग वाटर नहीं है उन गाओं में जहां पीने का शुद्ध पानी नहीं नहीं गाओं में हमारे द पीने का पानी लाने के लिए 10 किलो मीटर पैदल जाना पड़ता है। आप जाएं कभी कच्छ में, सौराष्ट में, उड़ीसा में, मद्परदेश में, और इधर आंधरा में, करनाटक में, कई गाउं ऐसे मिलेंगे आपको जहां पीने का पानी या तो टेंकर से लाना पड़ता है सरकार को, और अगर सरकार टेंकर नहीं भेज़ती तो लोगों को पैदल जाकर पानी लाना पड़ता है, ऐसे गाउं हैं अपने देश में, फिर इसी देश में, कुल गाउं मैंने कहा, लगभग दो लाग, पांच लाग, शेयतर हजार, उन में से पचास टका गाउं ऐसे हैं, जहां अभी तक बीज की विवस्था नहीं है, इलेक्रिसिटी हैं, अभी तक नहीं, मेरे गाउं, आप कल पना कर सकते हैं, और मेरे जैसे हिंदुस्तान में लाख हों गाउं हैं, और मेरे गाउं में सिर्फ इलेक्रिसिटी ही नहीं हैं, रोड्स भी नहीं हैं, मुझे मेरा गाउं जब जाना होता है, तो एक जगए तक मैं गाड़ी से ज जाना होता गाड़ी भी नहीं जा सकती क्योंकि रोड सी नहीं है ऐसी परिस्तिती हिंदुस्तान के 48 टका गाओं में और लगवग 50 टका ही गाओं ऐसे हैं जहां पर कोई बीमार पड़ गया तो उसको मरने का ही इंतजार करना पड़ेगा डॉक्टर नहीं है प्राइमरी में के लिए 5-5 मीटर कपड़ा भी नहीं है कापड़े लिए मैंने हिंदुस्तान के अत्यंत गरीब लोगों को देखा है जिनकी आप कलपना नहीं कर सकते यहां बैठे हुए मैं भारत पूरा घूम चुका हूँ शायद ही कोई प्रदेश है जहां में नहीं गया अभी हाँ आयोजंच जहां पर था वो बहुत बड़ा मैदान था बहुत सारे लोग उसमें आये थे लेकिन मुझे हैरानी इस बात की थी कि जो लोग मेरा व्याक्यान सुनने आये थे उनमें से बहुत थोड़े लोग मेरे सामने बैठे थे ज्यादा लोग ज़ाड के पीछे खड नहीं है कि वो आपके सामने आके बैठ से लेकिन वो ये जानना चाहते थे कै कोई आदमी हमारी गरीबी के बारे में बात करने आया है उनको ये मालूम था लेकिन वो सामने आने में इतने शरमिंद की महसूस करते थे कि उनके पास कापड़ नहीं David फिर मैंने उसी बहवानी पत्नम के आसपास के गाओं में दोरा किया था सर्वे किया था टो एक गाओं में मैं गया वहां के गाओं में मैंने देखा किसी भी घर में तो शायद दरवाजा नहीं और जोपड़े जैसे घर कोई भी घर कहलाने लाइक इस्थती में था नहीं दस फिट बारे फिट का उनका छोटा सा जोपड़ा उसी में पाच्छे लोगों का परिवार रहता है पता नहीं कैसे रहता है मेरी कलपना के बाहर फिर उस गाओं के सरपंच के घर में मैं गया तो सरपंच का घर भी वैसा ही फिर सरपंच के घर में मैं गया तो मैंने सोचा उससे कुछ में बात करूँ तो मेरे साथ मेरे कई कारिकर थे जो उड़िया भाषा बोलते हैं तो मैंने उनको का जरा सरपंच को बुलाओ तो उन्हों अए ग़ुए आएगा नहीं आप उसके घर चलो तो मैंने도 चलो जब गए सरपंच के घर तो सरपंच को जब हमने आवाज दिया क्योंकि दरवाजा तो था नहीं तो हम क्या कहते elicking को खटट तो कर नहीं सकते कुछ सांकल थी नहीं आवज दिया आवाज दिया तो उसकी पत्नी बाहर आई तो मुझे बहुत दुख हुआ ये देखकर कि उस बहन के शरीर पर दो मीटर भी कापड नहीं जिससे वो अपने पूरे शरीर को लपेट सके दो मीटर भी कापड नहीं फिर मैंने उसको का कि आप बाहर मत आओ आप अपने अंदर जाओ अपने पती को बाहर भेजो तो वो बहन अंदर गई तो थोड़ा देर लगे उसके पती को बाहर आने में तो मैं सोच रहा था क्यूं बाहर नहीं आता तो मुझे इतना तकलीफ होई और मैं रो दिया उस दिल कि जो कापड लपेट कर पतनी बाहर आई थी वही कापड पहन के पती बाहर आ इतनी भेंकर गरीवी में हिंदुस्तान के कोटी कोटी लोग रहते तो ये परिस्थिती आज अपने देश की है तो ये परिस्थिती जब अपने देश की है तो भूब मुझे बहुत तकलीफ देते है मेरे मन में हमेशा एक प्रशनाता है कि इतनी गरीबी क्यों क्या पाप किया है हमने कौन से पाप की सजा ईश्वर हमें दे रहा है क्यों इतनी भेंकर गरीबी में लोग है गरीबी का अंदाजा आप लगाना चाहें तो रोज अखवारों में खबर आती है अभी एक सब्ताह पहले मैंने एक न्यूस पेपर में कटिंग काटा कटिंग ये था, न्यूस ये थी कि उडिसा, सोरे, 36 गड़ नाम का एक प्रदेश है वहाँ पर एक गाउं में 20 लोग चार परिवार के 20 लोग उनको एक सब्ताह से भोजन ने मिला, करने को तो उन्होंने क्या किया कि गाउं में एक भैस मर गई थी तो मरी हुई भैस का मास खाया और बिचारे वो अगले दिन सब मर गए 20 लोग एक साथ मर गए एक गाउ उसी 36 गड़ में उड़ीसा में से ये भी खबरें आती है कि बहुत सारे आदिवासी, बनवासी हम जो भी कहें अपने हिसाब से उनको जो भी संबोधन करें जो वनों में रहने वाले लोग, हमारे ही भाई बेहन जिनको कभी खाने को रोटी नहीं मिलती कि राजीब भाई, हमारे पास जितनी माहिती आती है भूक से मरने वाले लोगों की, उससे कई गुने जादा लोग मरते हैं दरवरस क्योंकि हमारे पास जो केस रजिस्टर होते हैं, वो दो रास्ते से या तो F.I.R. हो, पुलिस में कोई रिपोर्ट आए, या समाचार में ख़बर छपे निउस पेपर, अगर निउस पेपर में नहीं आता और पुलिस के कोई सूचना नहीं तो हमें तो मालूम ही नहीं कि कितने लोग मरें मेरे एक मित्र है, जो भारत सरकार में बहुत लंबे समय तक कैबिनेट सेक्रेटरी रहे हैं S.P. शर्मा, एक बार मैंने उनको पूछा, कि आप जब कैबिनेट सेक्रेटरी थे तो कभी तो बहस होती होगी मंत्री मंदल में, सरकार बात करती होगी, गरीबी के बारे में, भुकमरी के बारे में तो कुछ तो अंदाजा आता होगा आपको, क्या स्टेटिस्टिक्स हैं तब वो मुझे कहते थे कि राजी भाई, ओसतन हमें ऐसा मानते हैं कि एक बरस में हिंदुस्तान में लगबग दो लाख लोग मर जाते हैं भूख से या अत्यंत गरीबी से, हर बरस, दो लाख लोग मर जाते हैं अब ये भारत देश, जिसमें हम रहते हैं, जिसको हम चारों तरफ से देखते हैं कहीं से भी ऐसा नहीं लगता कि इस देश में गरीबी और भुकमरी से कोई मरना चाहिए क्योंकि हमारे पास अन्न का उत्पादन कम नहीं हो अन्न का उत्पादन भरपूर है अपने देश में इस बर्ष तो हमारे देश में 21 कोटी टन अनाच पैदा हुआ है जरूरत हमारी 15 कोटी टन की है उससे भी 6 कोटी टन जादा है तो अनाच का उत्पादन भरपूर है इस देश में अगर कोई मुझे ये कहे कि चूंकि अन्न उत्पादन कम होता है इसलिए लोग भूख से मरते हैं तो मैं उस बात को मानने को तयार नहीं अनाच तो हमारे देश में सड रहा है गो डाउंस में पड़ा हुआ है मैं अभी मुश्किल से महीने बर पहले इधर गया था हर्याना पंजाब की तरफ अगस्त के पहले सब्ता हमें पंजाब हर्याना का मैंने दोरा किया तो मैंने मेरी आँखों से देखा गाउं के गाउं में गेहूं के धेर लगे हुए बोरे पर बोरे है और बारिश में भीग रहे हैं पूरे के पूरे कोई उनको सुरक्षित रखने की व्यवस्ता ने फूड कॉर्परेशन अफ इंडिया वालों से पूछो कि भाई ये क्या होता तो उनका हमारे पास यगे नहीं हम कहां रख्या है इनको जरूरत से जादा पैदा हो गया है तो गेहू सड़ रहा है चावल सड़ रहा है दालें सड़ रही है सब सड़ रहा है लेकिन गरीब आदमी को खाने को नहीं मिल रहा है भारत में अन उत्पन अगर कम होता और हम भूक से मर रहे होते तो बात समझ में आती जब हमारे देश में पंडे जवारला नहरू हमारे प्रधान मंतरी थे तो उस समय अन का उत्पादन बहुत कम था तो हमें अमरीका से गेहूं खरीबना पड़ता था PL480 नाम की एक योजना चलती थी PL480 जिसमें लाल रंग का गेहूं आता था आप में से बहुत सारे वडिल लोग यहां बैटे हैं बहुत सीनियर सिटीजन उनको याद होगा तब हमारे देश में भुक मरी से लोग मरते थे तो वो तो बात समझ में आती है क्योंकि अन उत्पन नहीं नहीं था अभी तो इतना है कि हमारी जरूरत से जादा और जरूरत से कोई एक दो कोटी टन जादा नहीं छे कोटी टन जादा फिर भी लोग भूख से मरते हैं इसका माइने हमारे अन उत्पादन में कमी नहीं है हमारी सरकारी व्यवस्था में कहीं कोई कमी है क्योंकि काश्टकार तो पैदा करके दे रहा काश्टकार कहीं भी उत्पन को कम नहीं होने दे रहा हाला कि इस देश में सबसे ज़्यादा पीडित और दुखी काश्टकार ही है अगर काश्टकार के दुखों का आप लिस्ट बनाना शुरू करो तो उस पर एक भागवत पुराण लिखा जाता है इतने दुख हैं उसके जीवन तो इतने सारे दुखों को जहलते हुए भी काश्टकार अपने देश में अन उत्पादन में कमी नहीं आने देता ये उसकी बहुत ज़्यादा प्रसंशा की बात है हम सब को सलाम करना चाहिए इस देश के काश्टकारों को उनका वंदन करना चाहिए कि भयंकर दुख तकलीफ जहलते हुए भी वो अन उत्पन कम नहीं होने दे रहे लेकिन सरकारे हमारी निकम्मी है जो उस काश्टकार के पैदा हुए अनको गरीबों तक पहुँचा नहीं पारे ये सरकार का निकम्मापन है नेताओं का निकम्मापन है हमारी व्यवस्था में कहीं कोई खोट है उसमें कोई बहुत बड़ी खामी है उसी ध्रश्टी से मैंने कुछ अधिña करना शूरू किया कि अपने देश की परिस्थि और व्यवस्था दोनों का एक विश्लेश्ण मैं आपके सामने रखना चाहता हूं कि परिस्थिती क्या है वो मैंने आपके सामने रखी अब ये परिस्थिती जो पैदा हुई है भेंकर गरीबी भेंकर बेकारी भेंकर भुकमरी भेंकर मारा मारी की इस परिस्थिती के बारे में पूरे देश में बहस हो रही है संसत में भी बहस होती है बड़े बड़े पुढ़ेरी हैं भाशन देते हैं गरीबी के बारे में बेकारी के बारे में विधान सभाओं में भी बहस होती है कभी कभी इसके लिए बड़े सेमिनार्स होते हैं वर्कशॉप होते हैं सिंपोजियम्स होते हैं मेरे जैसे लोग भी कभी जाते हैं उसमें तो अभी थोड़े दिन पूर्व दिल्ली में ऐसा ही एक सेमिनार हुआ था और दिल्ली में एक सेमिनार ऐसा हुआ जिसमें विशह ये था कि भारत में भयंकर गरीबी क्यों ये बिशे था उस सेमिनार मुझे बहुत खुशी हुई कि उस सेमिनार में पाँच भूदपूर वो पंदपरदान आये थे एक साथ सब उपस्ते थे तो मुझे लगा कि सेमिनार बहुत सीरियस है क्योंकि पाँच भूदपूर पंदपरदान वेवेगोडा थे और इंद्रकुमार गुजराल थे ये पांचों के पांचों और उनके अलावा बहुत बड़े-बड़े पुढ़े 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 वहां पे बैठे थे बहुत बड़े-बड़े नेता सब के नाम लेना मुश्किल है क्योंकि समय जाएगा जब वह बह रिवेजिक हैं तो उसका कारण क्या है तो वो कहता था लोक संख्या बार है ये समाधान समय ने लगड़े पुढ़े करता थाltas lt से लोक संख्या कम होनी चाहिए जबर जस्ती सब की नस्बंदी करा देनी चाहिए सब को तो ऐसे कर देना चाहिए वैसे ये सब वो समाधन प्रस्तुत करते थे तब मुझे बहुत गुस्ता आया और मेरा फिर बाज में नंबर आया तो नंबर जब आया तो मैंने सभी पुडा कोई संबंद ने तो वो कहने लगे कैसे मैंने का अभी आप मेरे तीन प्रश्नों का जवाब दे दो फिर आप मुझे बताना तो नगा प्रश्न करिए तो मैंने पुडारियों से सबसे पहला प्रश्न किया कि अपनी लोग संख्या बाढ कितनी तो 1947 में आजाद हुए हम 15 अ थिर मैंने कहा कि अब लोग संख्या तीन पर जब बढ़ी है तो गरीवी कितनी बढ़नी चाहिए दूनिकारी वाड़ी तो मैंने लोग संख्या बाढ वही उतनी तो गरीवी बेकरी बढ़नी चाहिए तो मैंने उन्हीं पुढहरियों से पूछा 허락 रिजर्बेंक के कहते हैं कि 1947 में भारत में गरीबी की रेखा के नीचे जो लोग रहते थे, जो बहुत गरीब माने जाते हैं, उनकी लोग संख्या चार कोटी थी, चार कोटी, अब सरकार का सेंसफ ये कहता है कि गरीबी की रेखा के नीचे रहने वालों की संख्या हो गई है 45 कोटी, तो ग्योरे पतं लगवज हूई की नियूँ चार कोटी से 44 कोटी हूँ तो ग्यारे पत्त और पैंतालीस ही तो ग्यारे पत से ठोड़ा और lud SUSE थीरफ वहांरी बड़ी हुआ देशर लेवन नाम था मॉलोग संक्ञा बड़ी 30 पत doing उसकी एक थियोरी है, उसकी एक सिध्धान्त है, वो थियोरी हमारे देश के अर्थशास्प्रियों ने रट लिया, जैसे पोपत होता ना तोता, वो रट लेता तो वैसे ही अपने पुढ़ारियों ने रट लिया, माल्थस ने एक सिध्धान्त दिया, कि जो देश में चाहीं कहा हैं उसके जैसे मालतस कहता था कि गरीबी बढ़ने से बुकमरी बढ़ती है गरीबी बढ़ने से बेकारी बढ़ती है और लोकसंख्या बढ़ने से गरीबी बढ़ती है तो आप देखलो लोकसंख्या तीन पट बढ़ रही है गरीबी तो 11 पट बढ़ रही है अगर 45 कोटी, तो पुढारी सब चुप हो गए, फिर मैंने उनको एक दूसरा प्रशन का जवाब दो, तो कहने लगे दूसरा प्रशन आपका क्या, मैंने का दूसरा प्रशन ये है, कि आप बोलते हो कि लोग संख्या बाढ़ से ही बेकारी बढ़ती है, तो 1947 में हमारी लोग संख्य 34 कोटी थी, तो बेरोजगार लोगों की संख्या 2 कोटी थी, आज हमारी लोग संख्या 101 कोटी है, तो बेकारों की संख्या 20 कोटी है, तो लोग संख्या तो 3 पट बढ़ी है, बेकारी तो 10 पट बढ़ गए, तो इसका क्या संबंद है, आप बता दो मुझे, तो कोई बोला बेकारी बढ़ने कारण आप सब लोग जो यहां लगे आप क्या कह रहे हैं मैंने का नहीं चाहिए अगर आप में सच सुनने की हिम्मत है तो आप बैठिये मैं आपको बताता हूं कि आप गरीबी बेकारी बढ़ने का कारण कैसे हैं तो कहने लगे कैसे मैंने का देखिया ऐसा है आप मुझे यह बताइए पिछले चौपन वर्षों में 1947 से 2001 करीब 54 55 यह हो गए हमको आपने कितनी पंचवर्शी योजना बनाई तो पुढारी बोलने लगे नव नव पंचवर्शी योजना बनी पहली पंचवर्शी योजना 1952 मैं तो मैंने का पंचवर्शी योजना आपके किसके लिए बनाई लगे गरीवी दूर करने के लिए बेकारी दूर करने के लिए तो मैंने का अच्छा दूर हो गई क्या कि नहीं हुए तो जैसे जैसे पंचवर्शी योजना बनती गई गरीवी बढ़ती गई बेकारी बढ हो जाता है दस लाख कोटी एक पंच वर्षी योजना तो मैंने का नव पंच वर्षी योजना आपने लागू कर दी पूरे देश में दस वी शुरू होने जा रही है तो इसका सीधा अर्थ यह है कि हमारे पुढारियों ने पिछले चौपन वर्षों में नब्बे लाख कोट कि आपने नब्बे लाख कोटी रुपए खर्च कर दिया नव पंच वर्षी योजना दस वी बनने जा रही है उसमें और आप नव लाख कोटी खर्च करोगे तो 99 लाख कोटी ही तो मान लो कि खर्च हो गया और आप कहते हो गरी भी कब समनी होती बेकारी समनी होती तो यह पैसा गया कहां से आप तो कहते हो खर्च कर दिया और दिखता है नहीं कि गरी भी दूर हुई बेकारी ने अब मैंने उनको कहा सब पुढ़ारियों को जिसका वो जवाब नहीं दे रहे थे मुझे मैंने उनको कहा कि अगर आपने इमानदारी से यह जो 90 लाख कोटी रुप पंचवर्शी योजनाओं में खर्च किया गरी भी दूर करने के लिए आपने इतना ही किया होता कि यह रुपिया सीधे लोगों को दे दिया होता तो जरूर इस तेश की गरी भी दूर हो जाए तो कहने लगे कैसे मैंने का हिसाब समझ लो पूरी लोग संख्या सो कोटी है और खर्चा हुआ है हमारे उपर 90 लाख कोटी तो हिसाब जानते क्या निकलता एक एक व्यक्ति को 9 लाख रुपए मिल जाता अब एक व्यक्ति को हम 9 लाख रुपए दे सकते थे जितना अभी तक विकास हुआ अच्छा और ये एक व्यक्ति बोल रहा हूं मैं एक परिवार नहीं बोल रहा हूं अभी तो मैं आगे बढ़ रहा हूं एक व्यक्ति को हम 9 लाख रुपए दे दे ते तो एक परिवार को क कि एक परिवार में पांच लोग हैं मांगो सवकोटी में तो सब है ना बच्चे भी हैं बड़े भी हैं बूड़े हैं सब तो मैंने कहा उनको कि अगर आप इमानदारी से यह पंचवर्शी योजना नहीं बनाते और यह सारा पैसा देश के लोगों को सीधे दे देते तो एक एक परिवार को 35 लाख रुपए मिल जाता तो हम कम से कम लखपती तो होते ही सब के सब होते के नहीं होते और अगर 35 लाख रुपए एक परिवार के पास होता तो कुछ धंदा तो कर सकता था कुछ नहीं करता माले टैक्सी चलाता कल पना कर तो पांच लाख रुपएं में एक टैक्सी तो आती ही यह न llevar बाइब creator ले लो या कुछ भी ले-लो महिंद्रा की ले-लो या किसी ताठा कुम ले-लो 5 लाग की यह चाती तो हर हर एक परिवार के पास पांच-पांच गाड़ियां होती ही और हर एक के पास दस लाख रुपए का फिक्स डिपॉजिट होता है पांच गाड़ियों के ऊपर दस लाख रुपए का फिक्स डिपॉजिट और दस लाख का फिक्स डिपॉजिट दस तका व्याज भी मिले वरस का तो आप सो कि उसके व्याज से हमारा घर-खर चल रहा होता हमें तो भुकमरी बेकारी होती ही ने अगर हम ऐसा भी करते कि मानलो टैक्सी ही नहीं खरीचते 35-35 लाख हमने दिया लोगों को लोग उसको बैंक में FD कर देते साल में 5.3 लाख रुपए तो महिने में कितना है कम से कम 30 अजार तो बैठे गाई तो महिने में 30,000 रुपए की आमंदनी दरेक फैमिली की होती चाहे वह खाक पती चाहे रोज पती चाहे करोड पती तो हर एक आदमी को महिने में 30,000 रुपई की आमंदनी होती तो वो भैस का घास खा के मरता या भैस का मात खा के मरता ये कैसे हो गए तब वो सब उढ़ारी शान्त हुए फिर कहने लगे कि आपकी बात कुछ तो समझ में आ रही है मैंने का अगर आप थोड़े और इमानदारी से समझने की कोशिश करें तो मैं आगे भी आपको समझा सकता हूँ तो कहने लगे क्या करें मैंने का आप ये सब सरकार चलाना बंद कर दो सब बंद कर दो तो केले लेकि फिर क्या होगा, मैंने का मैं उसका रास्ता बताताम, आप सरकार बन कर दो, family planning, department, department, सब बन करो, planning commission बन कर दो, budget, budget सब बन कर दो, क्योंकि आपने सिद्ध कर दिया, 54 साल हमने आपको समय दिया, आपने पूरे पैसे को पता नहीं कहा खट्डे में डाला, आप बो तो मैंने का वो आप मैंसे थोड़े बहतर थे तो कहने लगे क्यों मैंने का थोड़े इस पश्ट वक्ता थे बोल देते थे जो मन में था तो एक दिन उन्होंने लोग सवा में कह दिया कि मैं दिल्ली से एक रुपया जब काश्टकार को भेजता हूं तो नीचे पंद्रे पैस पहुचता है इसका अर्थ यह है कि दिल्ली से काश्टकार के बीच की व्यवस्था में कहीं तो छेद है पहुचता है नहीं उसके पास अच्छा ये बात राजीव गांदी ने कई थी 1989 में 1989 में तब भोटाले बहुत कम होते प्रश्टाचार कम होता अब मैं ऐसा मानता हूं कि दिल्ली से शायद वो एक रुपए भेजते होंगे तो काश्टकार तक पाँच पैसा भी नहीं पहुचता हो तो यह जाता कहा है तो आप तो दिल्ली से भेज रहे हो पंच वर्शी योजना बना रहे हो बजट चला रहे हो लाखों करोड़ों रुपए उसमें कर्च हो र पीने को पारी नहीं खाने को रोटी नहीं चलने को सड़क नहीं दवा नहीं यह नहीं वो नहीं तो कुछ परिस्तित है आप तो कहते हो हम तो करोणा रुपए खर्च कर रहे हैं और यह सब पुढ़ारी लोग जब सरकार चलाते हैं तो हम से टेक्स लेते हैं क्या बोलकर कि लाखों रुपए टेक्स देने वाले भी होंगे लेकिन मैं एक average बता रहा हूँ क्योंकि आप में से बहुत लोग income tax देते होंगे तो लाखों रुपए जाता होगा लेकिन कोई आदमी तो शायद नहीं दे पाता तो मैं एक average बता रहा हूँ पूरे देश में 100 कोटी की लोग संख्या है और सरकार का जो total tax collection है एक बरस का वो 5 लाख कोटी का है जिसमें 2 लाख कोटी केंद्र का है 3 लाख कोटी राज्य सरकारों का है तो हर एक व्यक्ती औस तन 5000 रुपए टेक्स देता है बरस में तो हम सब जो 5000 रुपए बरस में टेक्स देते हैं अब आप जिरा अकोला के बारे में कलपना करो अकोला की लोग संख्या कितनी है 4 लाख और हर व्यक्ती टेक्स दे रहा है 5000 तो 4 लाख में 5000 का गुणा करो नहीं नहीं 2 करोड तो कुछ भी नहीं है 20 करोड या 200 करोड 4 लाख में 5000 का गुणा 1,2,1,1,10,6 बिंदी तो वो फिर 10 लाख करोड 10 करोड और फिर और 200 करोड अब आप जिरा सोचो आप सब अकोला वाले मिलकर 200 करोड रुपए का टेक्स भर रहे हो एक बरस में अच्छा आप में इतनी अकल नहीं है क्या कि ये 200 करोड का जो टेक्स हम भर रहे हैं इसको अपने ही अकोला में रोक लें और इससे पूरे अकोला की व्यवस्था को सुधार लाए ये संबभ नहीं है क्या अच्छा और आप जरा कलपना करो कि जितना टेक्स में आप हर बरस भरते हो उसका देना बन कर दो पुढ़ारियों मालो टेक्स देना बन कर दो और यह मैं खुले आम बोलता हूं चैलेंज दे करके एक समय आएगा कि आपको टेक्स देना बन करने ही पड़े नहीं तो यह सब हरामकोर आपता पैसा खाते ही रहे हैं तो आप टेक्स देना बन कर दो और ऐसा करो अकोला में एक समीती बना लो सब लोग मिलकर उस समीती में कुछ व्यवस्था कर ले X,Y,Z किसी भी व्यक्ति को जिनको आप अच्छा मानते हो रख लो उसमें पुढ़ारियों का प्रवेश भरजित है बागी सब के लिए खुली छूँ तो वो समीती बन जाए और 200 कोटी रुपए हर वरस अगर आपके पास आए तो क्या आप 200 कोटी रुपए में अकोला में पीने का पानी नहीं दे पाएंगे आप बताओ चलने को सड़क नहीं दे पाएंगे खाने को रोटी नहीं दे पाएंगे मैं तो अकोला के हिसाब से बोलता हूँ कि 200 कोटी रुपए दरवरस अगर आप ले भी लोगे तो अकोला की संपूर व्यवस्था को चलाने में मुश्किल से मुश्किल 50 कोटी का करचाएगा 1500 कोटी हर साल बैलेंस रहेगा जो सर्पलस होगा आप तो अकोला के साथ 10 और जिले की व्यवस्था चला सकते तो ये बात मैंने पुढ़ारियों को कही कि आप देश के ऊपर रहम करो महराज आप पधार जाओ इस देश में से कहीं दुनिया में जगे मिले वहां चले जाओ हमको हमारे हाल पे छोड़ दो हम हमारे टेक्स इकठा करके अपने शहर की व्यवस्था चला सकते क्या मुश्किल है अजा आप बताओ हम घर चलाते हैं तो शहर नहीं चला सकते क्या जो लोग घर चला सकते हैं परिवार चला सकते हैं वो महला चला सकते हैं और जो मोहला चला सकते हैं वो एक geometry को चला सकते हैं और वार्ड चला लिया तो 50 वार्ड को चला लेंगे तो शहर भी चल जा जाएगा पुढ़ारीयों के जरूरत क्या आपने इह पार्टियों के लोग आते हैं वोट मांगे ले जाते हैं करते वो ही हैं जो पुरानी पार-टी करती है नया तो कुछ करते वरते नहीं जैसे पुरानी पार्टी करती थी वैसे नहीं पार्टियां करती है तो अब हम करें क्या तो मैंने उन सब के सामने कहा कि सब आप लोग ।दे देश की गरीबी भुकमरी बेकारी सब दूर हो जाएं तो कैनले कि JEFF जीसे दूर जाएगी मैंने उनको समझाया उनके सामने मैंने उनको कहा कि आप लोग जो सरकार चलाते उनका खर्च क्या है सरकार चलाने का तो हमारे देश में पुढ़ारी नंबर वन जिनको हम राष्ट्रपती कहते हैं आप जानते हैं उनका एक बरस का खर्च 18 कोटी रुपए का जो हम देते हैं उनको कहां से देते हैं टैक्स के पैसे में से तो 18 कोटी रुपए पुढ़ारी नंबर वन राष्ट्रपती का खर्च तो एक बरस का 18 कोटी तो महिने का लेड़ कोटी तो दिवस का पांच लाक रुपए एक दिवस का राष्ट्रपती का खर्च पांच लाक रुपए और एक दिवस में भारत में पांच कोटी लोग हैं ज पांच यूप्याइद का नग्युलूर्ट पांच पप्लच कौवटे के पास 50 फैसन is का माइन ये है कि 45 प्लूर्ट के पास एक avoid के हिसाब से 6.5 पाइद अगर मैं तीनों को एड करके बोलू नो तो उन 봐 इस तो हमारे देश 매ं 45 कोटी लोगों को दिवस में पांच रुपई नहीं है खरच करने के लिए और राश्ट्रपती नाम के पुढ़ारी को दिवस में पांच लाक रुपई अब मैं आपसे प्रश्ण पूछता हूं आपने राश्ट्रपती को बनाया है कि राश्ट्रपती ने आपको बनाया है आपने बनाया ना तो मालिक आप हैं या वो तो राश्ट्रपती कौन है नौकर आपने दुनिया में ऐसी कोई व्यवस्था देखी है जहां मालिक भूखा मरे और नौकर मजा करे आप बताओ दुनिया में कहीं आपने ऐसी व्यवस्था देखी कि मालिक तो भूखा मरे और नौकर मजा करे आप अपने व्यापार में ऐसे किसी नौकर को रखेंगे आप दुकान चलाते हैं दुकान में ऐसा नौकर रखेंगे कभी कि नौकर मला ही खाए और मालिक भूका मर जाए तो जो देश का मालिक है जिसको हम बोटर कहते हैं देश का नागरिक कहते हैं जो टेक्स देता है लेजिटिमेट सिटीजन है नैचुरल बॉर्न सिटीजन है वो भूखा मर रहा है और हमारे देश के पुडारियों की पगार पे एक एक व्यक्ति पर अठारे कोटी रुपए खर्च हो रहा है फिर राश्ट्रपती की पगार तो आप पूछो क्या काम करते हैं तो राश्ट्रपती का काम है कि लोग सभा से कोई फाइल जाती है उस पर सही करना तो कितने दिन फाइल जाती है बरस में एक महिना बस क्यों बाकी दिन लोग सभा चलती ही नहीं और चलती भी यह तो वहां दंगल होता लोग सभा तो अखाड भी जो दंगल होता उसके नियम काद़े कानों वहां तो कुछ नियम ही नहीं काइदे बराख ही कोई कि इसी ति कि सदन को इस्थगित कर देता तो वो यही разв죠 तो चाहतें कि सदन इस्थगित होता रहे और पगार इंको बढ़ती रहे तो सदन इस्थगित हो जाता फिर कामी नहीं और ऐसे दिवस लोगसभा में बहुत बरबाद होते हैं। भारत देश के पूर्व लोगसभाद्यक्ष जिनका नाम है पिये संगमा। उन्होंने अभी थोड़े दिन पहले एक पुस्तक छोटी सी लिखे हैं। उसमें कहा है कि आज से पचास बरस पहले लोगसभा में जितना काम होता था आज उसका दस टका भी नहीं होता। दस्ट का काम नहीं है लोग सभा में काम नहीं हो तो राश्ट्रपती को काम हो लोग सभा काम करे तो राश्ट्रपती को काम हो लोग सभा काम ही नहीं करती तो राश्ट्रपती को काम हो और काम होता भी है तो सिर्फ सही करने तो सही करने का काम करने के लिए हमने एक नौकर हम उन्होंने कि आप में हम सब जो रोज आठाठ गंटे मेहनत करें ने उनको 40 रुपय नहीं मिलता के बिचारें 55 पंद Gay करने को तही है कल मैं उरन नाम के गाउं में गया वहां मेरे परचित मित्र है निमाडे से मैं उनसे बात कर रहा था तो उन्होंने का राजी भई हमारे गाउं की तुपरिस्थितिया इसी है कि बहने महिलाएं पूरे दिवस खेत में काम करें तो भी 25 रुपई नहीं मिलता हू जुके-जुके-जुके-दान की रुपई करनी पलती है वो काश्टकार को दिवस में 25 रुपई भी न मिले और राश्टपती को सिर्फ सही करने के लिए दिवस का पांच लाग रुप नाम ये विवस था अपने देशने और राश्टपती महोदे जिस घर में रहते हैं वो मैंने एक दिन उनको कहा, मेरे कुछ मित्रों को जो पोडारी है, कि राष्ट्रपती दो पती पत्नी हैं बस, एक पती और एक पत्नी, और तो कोई है नहीं घर में, तो ये दो लोग 350 कमरे में रहते कैसे हैं, आप मुझे जरा ये समझे, कैसे रहते हैं, कुछ हिसाब ही नहीं बैठता हुसका, मैंने एक दिन ये सोचा, कि वो एक दिवस या एक रात एक कमरे में सोएं, दूसरे दिवस दूसरे कमरे में सोएं, तीसरे दिवस तीसरे कमरे में सोएं, तो अभी एक बरस के बाद पहले कमरे का नंबर आएगा, एक बरस के बाद, क्योंकि एक बरस में दि पंदरेवस चुट्ती के निकाल दो बीक इस निकाल दो एक कमरे में सोएं तो भी तीन सो सपचास कमझ का हिसाब कुछ समझ में नहीं जा को रहते हैं उतने बड़े घर weak हो सकता राश्रोपती बनने के पहले उनके पासदोई कमरे का घर हो Stones राश्रोपती बनने के बाद माने हमारा नौकर बनने के बाद उनको आलिशान महल में लेगा जब वो हमारे जैसे हैं तब वो दो ही कमरे के घर में रहेंगे लेकिन जब हमारे नौकर बनके सही करने के लिए बैठेंगे तो उनको साड़े तीन सो कमरे का घर में लेगा ये व्यवस्था अपने देश अब वो जो साड़े 300 कमरे का घर है उसकी सफाई होती है तो उसमें तो 400 से जादा करमचारी है जाडू लगाने वाले फिर पीछे से पोछा लगाने वाले दिवस भर उसमें सफाई चलती रहे मैं तो कई बार गया हूँ वहाँ और फिर वहाँ पे रसोई हैं, डॉक्टर हैं, बीस डॉक्टर, बीस, अब पता नहीं कैसे इलाज होगा, एक डॉक्टर हो तो कुछ समझता भी है भाई उसको, क्या बीमरी है क्या नहीं, अब बीस डॉक्टर एक साथ खड़े हो गए, और राश्ट्रपती एक बीमार, कैसे इलाज करेंगे इंदुस्तान की परिस्तिती ये है कि गाउ में दो-दो लाख लोगों के मरीजों पर एक डॉक्टर नहीं, राश्ट्रपती के उपर बीस डॉक्टर, और जब वो चलते हैं, तो पच्चीस-तीस कारें उनके साथ चलते हैं, पच्चीस-तीस कम से कम, एक बार मैंने किसी को प पता ही नहीं चलता, तो एक ही कार में वो बैठते हैं, बाकी सब खाली होती हैं, सिर्फ ड्राइवर रहता, आगे पीछे लाइन से चलती हैं, एक में वो बैठते हैं, बाकी खाली चलती हैं, तो वो जब चलती हैं, तो उनके डीजल पेट्रोल का खर्च, वो अलग से हैं, तो कुछ समझता नहीं अपने को, तो ये क्या चलता आपने लें, फिर उपराश्ट्रपती है, उनको तो बरस का खर्च तेरे कोटी का है, उनका तो कुछ भी काम नहीं, राश्ट्रपती तो भी सही करते हैं, उपराश्ट्रपती का तो भी काम नहीं, एक बार मैंने किसी को प अब मैंने उनसे पूछा कि मर गए तो मरे तो नहीं अभी तक पिछले 50 वर्षों में ऐसा कभी हुआ नहीं कि राष्ट्रपती मरे और उपराष्ट्रपती को काम आया वो होता ही नहीं है तो अगले 100 वरस भी नहीं होगा इसकी क्या गारंटी है लेकिन पोस्ट बराबर और खर्चा उनका बराबर तो उनका खर्च है फिर उपराष्ट्रपती के नीचे पंत प्रधान उनका वरस का खर्च 11 कोटी का फिर उसके नीचे मंत्री 73 मंत्री जिनके पास कोई काम नहीं है हाँ मैं आपको सच बात बता रहा हूं पराश्रपती के नीचे पंत्व प्रधान उनका वरस का खर्च 11 कोटी का फिर उसके नीचे मंत्री 73 मंत्री हैं 53 मंतुर्यों में 36 मंतुर्यों जिनके पास कोई काम नहीं हाँ मैं आपको सच बात बता रहा हूं एक अंदर की बात बताता seekers कि इंतर बताता हूं सरकार के अंदर चाहन तilly kids करें अभी एक एक एसंदम भिशाज असंधन बनाया सरकार के अंदर है संगढ़न अगल स्थाइस और दंधा वह दो थी उन्हों ने क्यों बनाया तो एक मंत्री शुक्त बनाया डोरान मंत्री को एक मैम रेंडम दिया ज्यापन दिया क्या बात का कि हमको काम दो खाम ही नहीं है हमारे को तो रॉचा आप दिवसबर करते हैं कि बस बैठते हैं a еще один सभे रहते हैं शाम को घर जाते हैं कुछ उसमें देखते रहते हैं TV और तो कुछ काम है न抄 और काम क्योंनी है क्योंकि पहली बार ऐसा मंप्री मंदल बना देश मे जिसके मंत्रियों की जरूरती कम थी जाना से जादा 40-45 मंत्री बहुत होते हैं दिल्ली में अभी तो 73 मंत्री काम कहां से आए लेकिन खर्चा उनका सबका मंत्रियों वाला फिर उन मंत्रियों के नीचे मुख्य मंत्री पूरे देश में 28 मुख्य मंत्री दर एक मुख्य मंत्री का साल का खर्च 10 कोटी तो 28 का 280 कोटी फिर 28 राज्य पाल मुख्य मंत्री के उपर हर एक राज्य पाल का 11-12 कोटी का खर्च तो 300 कोटी वो फिर राज्य सरकार में मंत्री केंद्र के अलग राज्य के अलग मैं उत्तर प्रदेश का रहने वाला हूं मेरे राज्य सरकार में नववत के ऊपर चार 94 मंत्री इस समय और उनमें से 18 मंत्री हैं जिनको कहते हैं मिनिस्टर स्विदाउट पूर्ट फोलियो विना खाता मंत्री छाता कहां से लाट कि वनें मंत्री और जो मंत्री खाता के बगैर है उनका एक बरसका चाए पानी का खर्च एक कोटी 36 रुपय का लेकिन चाय पानी है mamam शायद चाय पानी के लिए ही मंत्री फिर एक बार मैंने किसी पुढ़ारी को पूछा यूपी में कि भाई इतना जंबो मंत्री मंदल क्यों तो नहीं का मुख्य मंत्री की कुरसी बचाने के लिए तो बना नहीं पड़ता तो मैंने का मेरे उत्तर प्रदेश में 405 आमदार होते हैं पहले तो 425 थे फिर जब से उत है बंगला फ्री है बिजली फ्री है मुबाइल फोन फ्री है आप जानते हैं हर एक मंत्री को मुबाइल फोन फ्री है और उनको जो मुबाइल मिला हुआ है वो रोमिंग है ओल इंडिया है वो फोन करें या न करें 8000 रुपए महीने का तो उसका बिल है 8000 रुपए महीने का बिल है वो फोन करें या ना करें हर एक मंतुरी को ओल इंडिया मोबाइल इस्टेट में भी और सेंट्र में फिर उसके बाद जब वो सदन नहीं चलता माने विदान सभा नहीं चलती लोग सभा नहीं चलती और अपने छेतर के दोरे पर होते हैं तो वो एलाउंस अलग से मिलत कोंस्टिटूएंसी के हिसाब से फिर गाडियों में डीजल पेट्रोल मिलता केंडर के मंतुरी को बड़े आराम से बरस में 400 लीटर डीजल या पेट्रोल फ्री है मिनीमम इतना तो है फिर हवाईजाज की यात्रा फ्री है तो क्या-क्या नहीं है उनको एक-एक घर के मंतु एकड़ में घर बना हुआ और उसमें वो भाजी करते हैं और भाजी भी बजार में बेचते हैं उसकी भी कमाई कर लेते हैं आप हसीय मत मैं आपको सची बात बोले दिल्ली में कई मंत्रियों के घर में मैंने देखा वो भाजी पाला करते हैं और बाजार में बेचके उसका भी नफा लेते क्योंकि पाँच एकड का फ्लोट है क्या करेंगे उसमें रह तो सकते ने तो उसमें भूप करते हैं तो उसमें दिकमाई करते हैं तो ये परिस्थिती है फिर एक दिन मैंने क्या किया कि इसके ऊपर 800 खासदार अपने देश में और 800 खासदार के ऊपर 4025 आमदार पूरे देश में हर एक खासदार का एक महीने का खर्च एक लाक रुपए और ये जो पगारवाड हुआ ना अभी पंद्रवीज दिवसपूर तीन पट पगारवाड किया तो पगारवाड के बाद अब खासदार का महीने का खर्च हो जाएगा तीन लाक रुपए अभी तक एक लाक रुपए महीने था तीन लाक अब आप देखो ये चतुराई क्या है आप अगर अख़़ार पढ़ोगे तो उसमें ख़वर ये है कि पहले उनको पगार थी चार हजार रुपए मासिक अब बारे हजार ये तो बेसिक है इसके ऊपर बहुत कुछ होता है ये तो आपको मुझको मूर्ख बनाने के लिए बेसिक सेलरी है इसके अलावा जो उनको दिया जाता है उनके डिपार्टमेंट क उनके सेक्रेटरी के उनके असिस्टेंट के नाम पर उनके पूरे ओफिस के नाम पर फिर उनको बिजली के खर्चे के नाम पर पानी के खर्चे के नाम पर घर खर्चे के नाम पर फिर हवाईजाज की यात्रा वो सब मैंने एक बार जोड़ा तो एक आमदार सौरी एक संतुष्ट नहीं क्योंते हैं अभी और बढ़ाओ इसको हमारे देश में एक खासदार है उनका नाम है राजीव शुकला और राज्य सवह में अभी खासदार हुआ है थोड़े दिवस्पूर्व तो उन्होंने अभी थोड़े दिवस्पूर्व कहा कि यह तीन लाक रुपए मासिक जो हमारा खरचा है यह कम है तो उसको किसी ने पूछा कितना होना चाहिए तो उसने का बारे लाक होना चाहिए कम से पर तो फिर उनको पूछा गया भी बारे लाक रुपए महीने का आप ऐसा कौन सा काम करते हैं जो आपको इतना मिलना चाहिए तो अमरीका में मिलता ही जो गए हैं उन horrific को पीट-पीट के भाए ञार है ऑब तोि अम्रीमा stories है जब उनकी economy का iskill और हमारी economy के skill में जमीन आश्मान का फर filming का प्रफ reca strips का एक साल πजट हिंडुसतान के दस साल के budget के बराबर हैं कि तो जब उनका एक साल का बजट दस साल के हमारे बजट के बरावर है उस बजट में वो बारे लाग रुपए महीने देते हैं लेकिन एक माहिती में आपको देना चाहता हूँ वो ये अमरीका के किसी भी खासदार को ना तो मुफ्ट में मुबाइल फोन मिलता है ना मुफ्ट में हवाई यात्रा करने को मिलती है ना मुफ्ट में रहने को घर मिलता है ना मुफ्ट की भीज मिलती है ना मुफ्ट का पानी मिलता है उनको उतना ही टैक्स देना पड़ता है जितना किसी को नहीं देती, बत्ता किसी को नहीं देती, हमारे ही देश में है ये व्यवत्त, तो इतनी भयंकर पगार का खर्च अपने देश का, और ये खर्चा कितना है, मैंने एक बार ये सब खर्चा जोड़ा, राश्ट्रपती से लेकर, और नीचे हिंदुस्तान में मुनिसिपल कॉर्पोरेशन के कॉर्पोरेटर तक, पगार का खर्च एक बार मैंने जोड़ा, फिर बाद में मुझे लगा कि सरपंच को भी इसमें शामिल करूँ क्योंकि अब उनको भी पगार मिलने लगी है, तो पांच लाग छेट्र हजार सरपंच हैं पूरे देश में, तो उनका भ करीबी का सबसे बड़ा कारण है, आप पूछोगे क्यों, आप सीधे से हिसाब जोड़ो ना, अगर ये 87,000 कोटी बरस में खर्च नहीं होता, सीधे लोगों में बांट दिया जाता, तो भी एक-एक व्यक्ति को इस तेश में 8,700 रुपए बड़े आराम से बरस में मिल सकता नहीं करते हम, यवस्था ही नहीं चलाते हैं, ना हमें संसद चलानी हैं, लोग सवा ना विदान सब, बन कर दो ये सब, क्योंकि आप चलाते हो हमारे लिए, और हमारे ही काम होता नहीं, पगारवाड होती रहते हैं, जब संसद में पगारवाड का विद्यक आता है, सब खा और मुझे इस बार इतना खराब लगा कि इसी वर्ष हिंदुस्तान में भूख से सबसे ज़्यादा लोग मर रहे हैं और इसी वर्ष अपने पुढारी पगारवाड में लगे हुआ है सबसे ज़्यादा दुख की बात है अपने दुख और दुख ही नहीं शर्म आती है मुझे मेरे देश के पुढारी होगा यही देश है जिसको भारत हम कहते हैं पचास वर्ष पूर्व इस देश में ऐसे पुढारी होते थे जो देश के लिए सब कुछ दे सकते थे घर में जो है वो भी निकाल के दे सकते आप उन पुढारियों के नाम गिल दो लोकमा नितिलक हारे देश में सुभाश शंद्रबोस वगत सींग, चंदरशेकार आजाद तांत्या टोपे, जहासिकान लक्षिवभाई नाना फढनवी, सावरकर, मात्मा गांदी ऐसे ऐसे आप लिस्ट बनाते जाओ एक-एक पुढारी का नाम लेते जाओ चाफेकर बंदू ये जितने भी नाम आप लेना चाहो ले सकते हो, इन सभी नाम लेने वालों के नेताओं के चरित्र लगबक क्या थे, कि वो देश के लिए कुछ भी कर सकते थे, अपना घर देना हो तो घर दे सकते थे, बच्चों को दाओं पर लगाना हो तो बच्चों को दाओं पर लगा सकते थे, नौकुरी छोड़ में हो तो नौकुरी छोड़ सकते थे, धंदा छोड़ना हो तो धंदा छोड़ सकते थे, और किया है उन्हों आप जानते हैं सुभाश शंद्र बोस्तो आई सीएस में टॉपर थे और अंग्रेजों की सरकार में आई सीएस टॉप करना कोई मजाख बात नहीं थी हिंदुस्तानियों को तो प्रवेश नहीं मिलता और उन्होंने अंग्रेजी लड़कों को पीछे छोड़ बहुत अच्छे घर के बच्चे थे चाहते तो करोणों रुपए कमा सकते थे व्यापार कर सकते थे लेकिन छोड़ दिया सब चाफे कर बंदू भी ऐसे ही थे हमारे देश में सावर करकी कोई कमी थी क्या योगिता मात्मा गंदी की योगिता कुछ कम थी क्या बहुत कुछ नियोचावर किया अपनी जान तक दी पैसा तो कुछ भी नहीं होता पैसा दान तो कोई भी कर सकता है अपनी देह का दान करना अपनी जान देना अपनी कुरबानी देना ये तो उची बात है वो सब करने की मानिता रखने वाले पुढ़ारी वो एक बाजू में और आ चूसते रहते हैं ऐसे हैं कहीं मौका मिल जाओं देखो आप एक तो पगार में पैसा लेते हैं भरपूर बत्ते मिलते हैं वेतन मिलता भरपूर फिर यही पुढ़ारी रिश्वत भी लेते हैं अलग से आप छोटे से छोटा काम लेके जाओ अकोला में कहीं पर किसी महले में हेंड़ पाइप लगाना है और मैं आपको चैलेंज दे कर बोलता हूँ आप ले जाओं कि हमेंएक हेंड़ पाइप लगाना बिना पैसे कि आपका काम हो जाए तो आप मुझे बता देना छोटे से चोटा का value में किसी कोने पर हेंड़ किसी गाउं में खुणँ खुदवान आपको मैं एक उधारण देता हूँ, आप अकोला में कोई एक स्कूल खोलना चाहो, तो आपको जितनी रिश्वत देनी पड़ेगी उतने में शायद दो स्कूल खुल जाने, पर्मिशन नहीं मिलेगी, लाइसेंस नहीं मिलेगा, ये नहीं होगा, वो नहीं होगा, फिर मिल ग जैसे निर्दई होते हैं, जैसे कसाई होता है न, वो ना गाय को देखता है न बढ़त को देखता है, सब पे उसका छुड़ा चलता है, वैसे ही कसाईपन इन में आ गया, गरीब से गरीब आद्मी को नहीं छोड़ते, मैंने कई बार मेरी आँखों से देखा, मैं तो गाउ काउं में जाता हूं, इतने इतने गरीब लोग जिन के पास विचारों के पास खुद का कुछ नहीं है, पुढ़ारियों ने उनको भी धोखा देने में कमी नहीं छोड़े, किसी को धोखा देते हैं, तुमको नौकरी लगवाएंगे, मुंबई आ जाओ, इतना पैसा दे द मैं नाम भूल गया नहीं, तो नाम लेके बताता है, यहीं महराश्र की पुढ़ारी है वो, वो कहती है कि तुमको गारंटी से नौकरी मिलेगी, नहीं मिलेगी, तो तेतीस, पैतीस हजार रुपए वापस करें, और वो जिस व्यक्ती ने ये सब किया, उसने टेप कर लिया, क्योंकि तहलका.com जब से हुआ है, लोगों में थोड़ी होशियारी आ गई, तहलका.com ने थोड़ा होशियार तो बनाया है ये लोगों को, तो उसने टेप कर लिया और ले जाके सुना दिया, कि देखो इस तरह से घूस और रिश्वत, छोटे-छोटे कामों में, तो वो अ अलग से, और अब एक आखरी बात इनके बारे में, कि जब भी कोई बड़ा प्रोजेक्ट लगेगा, उसमें कमाई पैसे की अलग से, जैसे एक एंडरोन नाम की अमेरिकन कंपनी आई, यहां महाराश कंपनी, महाराश के बहुत सारे पुढ़ारियों ने कहा कि हम उसको उठ अरब साघर में फेक देगे, फिर बाद में क्या हुआ कि जो इसको अरब साघर में फेकने वाले थे, उन्होंने ही सामने से समझोता करे, तो एंडरोन का समझोता हुआ तो बीच बनना शुरू हुआ, वी परकलप भी लग गया, तो उसमें बीच बनना शुरू हुआ आठ यूनिट आठ रुपए यूनिट बीज बनता है अभी तो दो महीने ते बंद है लेकिन जब बंद हुआ तो आठ रुपए यूनिट का उसका रेट था और वैसे महराश्ट में एंडरॉन के अलावा जो बीज प्रकल्ब चलते हैं हाइड्रो एलेक्ट्रिक पावर जहां महरा कि है ये चक्कर क्या एंडरॉन के बिना हम बीज बनाते हैं तो 65,90 और एंडरॉन वही बीज बनाता तो 8ुपई यूनिट उकारatura ऐजी बाई ट्मीलाइट में हो सकता भीज में क्या फरoff है ले कि और समय सस्थे थे मूर्खाई तो ले मांगू होगा उन्हें का विपल्ग में हो सकते है यह परण बीज है आने अमरीका से हमने कमपनी बुलाई है उसका यह बीज है तो उस दिन को मैं कुछ कह नहीं पाया क्योंकि मेरे पास न कोई प्रमाल था न कोई सबूत था उसके फोले दिवस के बाद ही पता चला कि जिस एंडरॉन कमपनी को यहां प्रकल्फ मिला चलाने के लिए या अधिकारी ने अमेरिका में ही इस बात को खोला कैसे खोला अमेरिका में एक हंगामा आजकल चल रहा है यह तो हुआ अतिरे की हमला यह नहीं इस से भी बड़ा एक हंगामा हंगामा यह है कि जॉर्ज बुश नाम का जो प्रेसिदेंट है उसको एंडरॉन कमपनी ने नौ अ अगर हम नौ अबच डॉलर नहीं देते ,NN अबच डॉलर कोई चोटी रहतolie नाइन बियून डॉलर नाइन हंड्रड करोर डॉलर, एंडरॉन यह कहता है कि इतना पैसा हम नहीं देते, तो यह तो परचार नहीं कर पाता प्रचार नहीं कर पाता तो राश्रफ़ती नहीं ब बनाया तो उनको पूछा गया क्यों बनाया तो अमरीका में एक स्टेट है उसका नाम है कैलिफोर्निया कैलिफोर्निया स्टेट में बीज की पूरी व्यवस्था एंडरॉन कंपनी के हाथ में आये इसके लिए उन्होंने नौ अबज डॉलर दिया प्रेसिडेंट बुश को ए एंडरॉन के खिलाफ अमेरिका में बहुत बड़ा माहौल है उसके खिलाफ पब्लिक इंट्रेस्टेटिशन हुए हैं अदालत में मुकद्बे चल रहे हैं तो उसी के दौरान एक एंडरॉन कंपनी के अधिकारी को ये पूछा गया कि बाई अगर आप अमरीका के राश्ट इसके खिर आपने तो इसको पूछा गया कि आपने बैलन्स येट मैं कहीं लिखभा है ये 247 कोटी रूपए तो लुबहा है लेकिन एक ठैनलिक्जा कि शक्रल अग्या होता क्याया पॉलिकल और ये जूकेशन क्या होता गिरा चुर एक नए बीमारी आई हुआ है सिक्ष्षण होते हैं समाज सिक्षण होता है गनित का सिक्षण होता है साथ मैध你在 इन्रोन कमपनी के अधिकारी का ये कहना है कि पहले कोई पुढ़ारी हमारा विरोध करते हैं फिर हमने उनको पैसा दिया तो उन्होंने हमारा विरोध करना बंद कर दिया तो उनका राजनेटिक सिक्षन हो गया ये है अब आप जरा एक कल्पना करो कि एक एन्रोन कमपनी दो सो साहितालीस कोटी रुपई की रिश्वत अगर दे सकती है तो भारत में एन्रोन जैसी चार हजार कमपनिया हैं कितने लाख कोटी की रिश्वत दी होगी आप सोचो फिर मैं थोड़े दिन से इस पूरे प्रकल्प में बहुत पीछे पड़ा हूँ एन्रोन वाले में एन्रोन जैसे कई प्रकल्प में तो मुझे माहिती ये मिल रही है कि ये जिद्दे भी प्रकल्प ऐसे लगते हैं कोई भी परदेशी कमपनी आती है बिना रिश्वत और ब और फारा फैसा ये जो पुढरी लोग है भारत से ले जाकर परदेशी बैंकों में जमा कर देते हैं जुन्या में एक देश है उसका नाम है सुट्विडर लेंग देखने में बहुत छोता सा देश है लेकिन उस देश में दुनिया की सबसे जादा संपत्ती है ऐसा कहते हैं वहाँ कुछ दस बारे बैंक हैं उनका कुछ नाम है जैसे bank of Geneva bank of Zurich ऐसे ऐसे वहाँ पर कुछ बारे पंद्र बैंक है उन बैंकों में एकाउंट्स ओपन होते हैं लेकिन वहाँ जो एकाउंट्स ओपन होते हैं उनकी एक विशेश बात है विशेश बात ये है कि जो भी व्यक्ति वहाँ जाकर एकाउंट खोलता है उस व्यक्ति को वहाँ ब्याज नहीं मिलता उल्टा सर्विस चार्ज देना पड़ता है और सर्विस चार्ज कैसे देना पड़ता है जैसे मान लो एक कोटी डॉलर आप वहां जमा करो तो साले चार टका के हिसाब से देना पड़ेगा और अगर आप एक कोटी डॉलर जमा करके आगए और 10 वरस तक आप दूसरा कुछ उसमें नहीं जमा कर पाए तो वो एक कोटी डॉलर आपका सर्विस चार्ज में खतम हो लेगा क्योंकि सारे चार टका के हिसाब से हर साल का सारे चार लाग फिर अगले साल का फिर अगले साल का तो 10-15 साल में वो जिरो हो जाता है तो इस तरह से वहाँ एकाउंट चलते हैं दूसरे उन एकाउंट की एक विशिष्टा होती है कि आप जब स्विस बेंक में एकाउंट खोलते हैं तो वो कभी उसकी किसी को पोल नहीं बताते जब तक कि ये सिद्ध न हो जाए कि ये एकाउंट का पैसा घोटा लेका है अगर ये सिद्ध हो जाए तो वो तुरंट पोल खोल देते हैं और अगर सिद्ध नहीं होता तो वो दबा के रखते हैं तीसरी एक महत्तु की बात है कि जिन एकाउंट में ये पैसा रखा जाता है वो सब के सब एकाउंट में सामने रूप से कोई नौमीली नहीं होता जिसने जमा किया वो ही विड्रो कर सकता है और अगर मर गया तो ढूप जाता है ऐसा भी होता है अब ये सब पुढ़ारी उन ब प्रिका में रहते हैं उनका नाम है शिव खेडा आपने सुना होगा आज पर अक्वारों में उनका बहुत जाहराता था उनकी एक लिखी हुई पुस्तक है जीत आपकी बहुत चलती है पूरे देश शिव खेडा बेसिकली एकॉनोमिस्ट है अर्थशास्त्री और उनका इस अभी थोड़े समयपूर वो उड़ी सामे थे संबलपूर नाम के गाओं में मैं भी था वहाँ पर हम दोनों व्याक्षान देने एक ही शहर में गए तो शिव खेडा से अभी शायद मेरी देल दो महीने पहले मुलाका थे तो मैंनों को पूछा कि आपके स्टेटिस्टिक्स क्या कहते हैं कितना पैसा है भारत के पुढ़ारियों का स्विस बैंक में तो नहीं का राजी वाई जो लेटेस्ट इंफर्मेशन मेरे पास है उसके अनुसार भारत के पुढ़ारियों का स्विस बैंक में 2,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000 एक अबज में सौ कोटी और एक डॉलर में सैंतालीस रुपई तो दो हजार अबज डॉलर कितना दो हजार अबज डॉलर आप समझ लो 98 लाख कोटी रुपई माने 100 लाख कोटी रुपई के आसपास हमारी कुल लोग संख्या 100 कोटी और पुढ़ारियों का पैसा 100 लाख कोटी तो एक एक को कितना मिल सकता है हाँ सोचो जड़ा 100 लाख कोटी पुढ़ारियों का पैसा स्विस बैंक में पढ़ा है और इमने मजे की बात ऐसी है वो ये बताते हैं शिव खेडा कि बहुत सारे पुढ़ारियों जो मर गए लेकिन पैसा वहां पढ़ा हुआ है क्योंकि अब उनके परिवार का कोई विड्रो नहीं कर सकता कानून उनका ऐसा है कि जो जमा करेगा वो ही विड्रो करेगा नौमिनी वो एकसेप्ट नहीं करते हैं तो आप सुचो इतना पैसा तब मेरे समझ में आप सब बात आती है बात क्या आती है दस पंच वर्षी योजनाए हुन नव पंच वर्षी उननना नवे लाग कोटी खर्च हुआ लेकिन देश का विकास और वैसी का वैसा ही है में होता तो देश में गरीब और बेकार व्यक्ति का नामुनिशान नहीं होता क्योंकि इतना पैसा अगर हमारी करंसी में होता हमारे लोकल करंसी के सर्कुलेशन में एकॉनमी में होता यह पैसा तो आप जानते हैं इसमें से क्या हो सकता कोई मजाग बात नहीं है दो हजार बज़ डॉलर देश में रहती, पुढ़ारियों ने देश के बैंकों में ही रखा होता, बैंक में से हमने करज लिया होता, करजे से कोई कारखाना चलाया होता, कारखाने में माल बनाया होता, माल बनाकर बाजार में बेचा होता, बेच कर मुनाफ़ा कमाया होता, फिर करज को वापस किया होता फिर दूसरे ने लिया होता तो आपको चो देश का कितना औद्योगी कुछ पादन में बड़ोबतरी हो सकती थी इसी पैसे और मैं तो बोलता हूं कुछ भी नहीं किया होता सब गरीबों को बांट दिया होता खुले हाथ से तो हरे गरीब आग्मी कोटी पती हो जाता है यह देश की गरीबी का मुख्य कारण है प्रमुख कारण यह पुढ़री लोग अपनी बेईमानी को चुपाने के लिए क्या चेते हैं लोग संख्या बार्ड इस देश मैं है इसलिए देश में गरीबी भुख मरी है और मैं तो कई पुढ़ारीयों को जानता हू जो आमदार और खासदार बनने के पहले उनके पास टूटी साइकल नहीं थी चलने है और आज एक के पास चार-चार सो कोटी की संपत्ती पांच-पांच सो कोटी की संपत्ती ऐसे भी कई पुढ़ारियों को मैं जानता हूँ जो सिनेमा का टिकट ब्लैक करते थे आमदार खासदार उने आज उनके पास पांच-पांच सो कोटी की संपत्ती यह कहां से आ रहा है सारा पास तो वो कहते हैं ईश्वर ने हमें दिया भगवान ने दिया भगवान उन्हीं को देता मुझे क्यों नहीं देता आपको क्यों नहीं देता और उनके घर में कोई पेल लगा है रुपए का वो हिलाते हैं तो उसमें से गिरता यह सब हमारा पैसा आपका पैसा मेरी महनत का आपकी महनत का यह गलती से इनके हाथ में लग गया या घोटाला करके उनके हाथ में लग गया उसी मेंसे ये सब चलता है तो भारत की गरीबी भुकमरी बेकारी का सबसे बड़ा कारण मैं मानता हूँ देश का पैसा परदेश जाना, देश की लक्षमी का परदेश जाना, देश की संपत्ति का परदेश जाना हमारे धर्म शास्त्रों में लिखा हुआ है कि लक्ष्मी अगर आपसे नाराज हो जाए तो आप गरीब हो जाएंगे लक्ष्मी का नाराज होने कारत है लक्ष्मी आपके घर से निकल जाए परिवार से बाहर जाए तो आप गरीब हो जाएंगे तो देश एक बड़ा परिवार है देश में से पैसा निकल गया लक्षमी चली गई तो देश गरीब हो जाए तो वही गरीबी लगातार हमें बढ़ती हुई दिखाई दे रहे है बेकारी क्यों आ रही है इस देश में बेकारी का एक दूसरा बड़ा कारण बेकारी का कारण ये है कि हमारे पुढ़ारियों ने पिछले दस एक वर्षों से या पंद्रे वर्षों से एक व्यवस्था चलाई है जिसको उदारी करण कहते हैं जागती की करण कहते हैं उस व्यवस्था में अंधा धुंद परदेशी माल अंधा धुंद परदेशी कंपनिया आ रहे हैं और हमारे पुढ़ारियों ने क्या क tax के restriction हटा लिये हैं और जो amount के restrictions थे वो भी हटा लिये हैं वो सब quantitative restrictions taxation के restrictions अब हटा लिये तो अंधाधुल परदेशी माल बिक्रा और बहुत सस्ती कीमत पर हमारे देश में आप कलपना करो कि परदेशी माल कितनी सस्ती कीमत पर है आजकल अपने हिंदुस्तान में पाम तेल बिक्ता है उधारी करण के बाद पाम तेल बिक्ना शुरू हुआ इस तेश में और एक लिटर पाम तेल बड़े आराम से 15 रुपई से लेकर 20-22 रुपई तक मिल जाता है एक लिटर उसी भारत में एक लिटर शिंग तेल आप खरीदो नारियल का खोपरे का तेल आप खरीदो या कोई एक लिटर कपास का तेल खरीदो या एक लिटर सरसों का तेल खरीदो तो वो आपको 30-35 रुपई लिटर से 60-70 रुपई लिटर है तो अपने देश का जो स्वधेशी तेल है वो 30-35 रुपई लीटर से और जो परदेशी पाम तेल है वो 15 रुपई से लेकर 25-30 रुपई लीटर तक तो पाम तेल अंधा धुंड बिखता है और भारत के स्वधेशी तेल सब धीरे धीरे बिखने कम हो गएpected तो तेल के उद्योग सब बंद हो गए मैंने अभी थोड़े दिन पहले लोग सभा में माहिती ली मेरे एक मित्र है खासदारे मैंने उनको कहा कि आप पूछो सरकार से कितने तेल उद्योग बंद हुए उन्होंने सरकार से सवाल किया सरकार ने जवाब दिया 1997 के साल से पाम तेल बितना शुरू हुआ बड़ी मात्रा में अब तक अपने देश में 64,000 तेल उद्योग बंद हो गए 64,000 ऑईल इंडस्ट्रीज बंद हो गए राजिस्थान में बंद हो गए गुजरात में बंद हो गए महराष्ट में बंद हो गए सबी तेल उद्योग एक एक करके बंद होते जाएं और उन तेल उद्योगों में काम करने वाले हजारों हजारों मजदूर बेकार हो रहा है और मजदूरी बेकार नहीं हो रहा है उन तेल उद्योगों को जो सप्लाई करने वाले काश्टकार थे उनको भाव नहीं मिल रहा है तो उनकी भी हालत रहा है तो काश्टकार भी मर रहा है व्यापारी भी जा रहा है मज़़ूर भी बेखा है जिस तरह परदेशी पामतिल बिक रहा है उसी तरह से परदेशी कापड बिक रहा है साउथ कोरिया कापड बिकता है Swiss cotton बिखता है, Hong Kong का कापड बिखता है और अब तो सरकार ने क्या किया है जो सिले सिलाए कापड मिलते थे जिनको ready made garments कहते हैं उनके लिए भी दरवाजा खोल दिया है वो भी बहुत सारे परदेशों से आकर बिखते हैं पहले अपने देश में restriction था कि सिले सिलाए कापड रेडिमेट गार्मेंट परदेशी कंपणी नहीं बेचे इसको भारत की ही कंपणिया बेच सकती है अब उदारी करण के नाम पर उसको पूरा खोल दिया तो सिले सिलाए कापड भी परदेशों से आकर बिखते हैं गंजी बिखती है अंडर्वियर बिखता है ब्रेसियरी बिखती है डेर सारे कापड पैंट बिखती है टी शर्ट बिखती है बहुत सारे पैंटलून और तमाम तमाम कंपणियों के नाम से बिखते हैं पढ़ मिले तो बंदोगना मैं अहमदाबाद में बंद हुई बड़ोदני में बंद हुई सूरत में बंद हुई और मिलें बंदो रही हैं उसके साथ sounds Looms बंद हुआ लोग पावर लूम्स इनको आप क्या एथ अधि अकेले मुंबई शहर में भिवन्डी गाओं में आप जाईए तीन लाख पावर लूम्स बन पड़े हैं, पूरा भिवन्डी का सत्यानाश हो, मैं अभी थोड़े दिन पहले कोलापुर जिले के गाओं में गया उसका नाम है इचल करंजी, इचल करंजी में साथ हजार लूम् अब वो पावर लूम्स की मशीने कौडी के भाव मिलती हैं, किलो के भाव से भंगार के भाव से मिल रहे हैं, पूरा कपड़ा उद्योग का सत्यानाश हो, और आप जानते हैं कि भारत में यही एक कापड उद्योग है, जो सबसे ज़्यादा रोजगार देता है, और उसी क तबाही और बरबादी सबसे जाए, फिर ऐसे ही परदेशी सीमेंट विक रहा है, परदेशी लोहा विक रहा है, परदेशी केमिकल्स मिल रहे हैं, परदेशी इलेक्रोनिक्स के सामन मिल रहे हैं, धीरे धीरे सब भारत के कारखाने बंद होने के कडार पर हैं, अब तक कितन लाख चौण सच हजार इस मोलिस के लिए और काम करने वाले उसमें करोडों मजदूर बेकार हो रहे अब जब ये बेकारी बढ़ी है तो इस बेकारी का एक दुश परिनाम निकला और वो दुश परिनाम क्या निकला कि जैसे जैसे किसी देश में बेकारी बढ़ती है वैसे वैसे देश में डिमांड कम होने लगती है मांग कम होती है मारके क्यों जो परिवार बेकार है जो आदमी बेकार है उसके पास कुछ पैसा नहीं है पैसा नहीं है तो बाजार में कुछ खरीद नहीं सकता तो उसकी क्रेशक्ती खतम होती है और जब उसकी क्रेशक्ती खतम होती है तो वो सामान खरीदना कम कर देता है सामान बिकना कम होता है और जब सामान नहीं बिकता है तब हम कहते हैं मंदी चल रही है वही भयंकर मंदी इस समय देश में चल रही है आप में से बहुत तारे व्यापारी भाई यहां बैठे होंगे, आप जानते हैं कि कितनी भयंकर मंदी, लोग कहते हैं कि ऐसी मंदी हमने कभी देखी नहीं, सुनी नहीं, पिछले पचास वर्षों में ऐसी मंदी लोगों ने देखी और सुनी नहीं, फिर कई लोगों को मैं प प्लस प्रोडक्शन यहां मंदी का कारण है लोगों की भयंकर बेकारी जिससे हुआ है पर्चेजिंग कैपसिटी कम वो मंदी का कार फिर कई लोग कहते हैं कि अमरीका यूरोप की मंदी का भारत पर असर है तो मैंने एक बार पूचा कि क्या असर हो सकता है हमारा में टोटल एक्सपोर्ट है उसमें हमारा हिस्सा तो इनकी मंदी का कारण बिल्कुल इस परष्ठ है कि उनके देश में लोगों की consumption की limit पूरी हो गई है जादा कंजियूम नहीं कर सकते इसलिए मंदी है और अमरीका और यूरोप की मंदी का एक दूसरा कारण मैं और बताता हूँ जिस्ते दो दिवस तीन दिवस पहले की यह जो अतिरे की घटना है वो जुड़ी हुई है उसको आप गिला भ्यान से समझने की कोशिश करें ये जो वाशिंग अटन में इतना बड़ा तमाशा हो गया दो बड़े टॉवर्स को ध्वस्त कर दिया एक हवाई जहाज ने ये दो बड़े टॉवर्स करीब करीब 110 मंजिल वाले थे जिसमें पता नहीं कितने हजार लोग मरे हैं कोई भी निर्गोष नागरिक मरें तो दुख होना चाहिए हमें क्योंकि हम भारतिय संस्कृती के लोग ऐसा मानते हैं कि किसी को मारने का अधिकार किसी को नहीं है क्योंकि जीवन देने का अधिकार जब हमें नहीं है तो मारने का दिका रहा है ने तो हम तो सब दुखी प्रकट कर सकते हैं लेकिन ये जो घटना घटित हुई है इसका मंदी के साथ सीधा रिष्टा है मैं ऐसा मानता हूं आप मेरी बात को थोड़ा हो सकता है आज हसें लेकिन आप देखेंगे दस वरस के बाद मेरी बात आपको पूरी की पूरी सच दिखाई देगी मैं ये कहना चाहता हूं कि ये जो भायंकर दुरगटना अत्रेकियों ने की अमरीका में वाशिंग अटन बीसी में दो टावर उन्होंने उड़ा दिये इसका मंदी के साथ सीधा रिष्टा है आप पूछोगे कैसे वो मैं बताता हूं योड़ोप और अमेरिका में मंदी क्यों आती है मैंने योड़ोप और अमेरिकन एकानोमी का पुछले 10-12 वर्षों में काफी स्टड़ी किया और स्टड़ी करने के बाद मुझे जो हैरान करने वाली बात मिली माहिती मिली वो ये कि वहाँ जो है इंड़स्ट्रीज जो च तुक्त के उद्द्वयोग माने हत्यार बनाने वाली बड़ी बड़ी कंपनियां, मैं कुछ नाम लेता हूं आपको, एक बहुत बड़ी कंपनी है Raytheon Corporation। हजारों अबज डॉलर के हत्यार हर न साल बनाती है। अमरीका की सबसे बड़ी कंपनी है हत्यार बनाने वाली। दूसरी नंबर की जो कंपणी है अमेरिका की, एक्सोन, हतियार बनाने वाली दूसरे नंबर की सबसे बड़ी कंपणी, तीसरी अमेरिका की कंपणी है फोड, आपको जानकरी है के फोड कार बनाती है, कार बनाना तो छोटा सा धंदा है उसका, जो कुल धंदा है उसके पांच टके में वह कार बनाते हैं, 95 टक का college investment उनका war इंडस्ट्री में है, जानल मोंतर्स, जानल मोंतर्स के बारे में आपको बाहती है कि ये भी कार बनाती है कार बनाती है लेकिन कार बनाना उनका संपूर्ण बिजनेस नहीं है उनका बड़े बड़े मिसाइल बनाने का बिजनेंस तो रेथियोन हैं फोर्ड है जी एम है एक्सोन है ऐसी मैंने अमेरिका की 50 कंपनियों की एक यादी बनाई है और उन 50 कंपनियों का एक साल का हत्यार बनाने का जो कुल खर्चा है वो दुनिया के देल सो देशों के बजट से जादा है इतना भयंकर उनके यह बार इंडस्ट्री में है हतियार उद्योग कहते है उसको और अमेरिका में उसको सैटलाइट इंडस्ट्री कहते हैं सैटलाइट इंडस्ट्री माने मुख्य उद्योग सैटलाइट का अर्थ यह उपग्रही नहीं होता सैटलाइट का यह करत होता मुख्य सबसे केंद्र जैसे हम भारत के बारे में कहते हैं कि भारत एक क्रशी प्रधान देश है तो मैंने एगरी कल्चर हमारे लिए सेटलाइट इंडस्पी है अमेरिका युद्ध प्रधान देश है उनके लिए वार इंडस्पी सेटलाइट इंडस्पी अब अमरीका में क्या होता है हतियार भयंकर बनते ह लेकिन वो हतियार जब नहीं बिखते तभी मंदी आती है क्योंकि हतियार बन रहा है तो बिकना ही चाहिए नहीं बिकेगा तो कार खाने बंद है कार खाने बंद है तो मजदूर वेकार है और हतियारों के कार खाने बन तो इस्टील वाले कार खाने भी बन क्योंकि इस्टील इ सिमंट ऐंडस्ट्री हथियार उंड्योक के लिए माल सप्लाई करती है नाइन्टी इंडस्ट्री जब खत्रे में आती है तो अमरीका के 90 दूσιरे उद्ध्रे में आ 23-30 वरस के बाद ऐसा होता है एक साइकिल है वहाँ पर आपको अगर ध्यान दें तो भयंकर मंदी आई 1905-1910 के बीच में भयंकर मंदी अमरीका और यूरोप में फिर क्या हुआ उस मंदी को दूर करने के लिए पहला विश्युद्ध उन्होंने लड़ा 1914 में जो शुरू हुआ और 1970 तक चला जिसको हम फस्ट वर्ड वर कहते हैं और वो फस्ट वर्ड वर लड़कर अमरीका ने अब जो डॉलर पंप कर दिया वर इंडस्ट्री में उनकी मंदी दूर कर लिए उन्होंने फिर उसके बाद क्या हुआ मैंने कहा कि 15-20 वर्षों में ये साइकल रिपीट होता है तो फिर क्या हुआ 1930 में फिर मंदी आ गई जिसको अंग्रेजी में ग्रेट एकॉनोमिक रिसेशन भी कहते हैं अर्थशास्त्र के कुछ विद्यारफी वेटे होंगे तो उनको तो पढ़ाया जाता है ग्रेट एकॉ और दूसरा विश्विद्ध शुरू कैसे हुआ दूसरा विश्विद्ध शुरू हुआ परल हारवर नाम की अमेरिका में एक जगे है वहां पर अटेक हुआ तो परल हारवर पर अटेक हुआ तो फिर विश्विद्ध भढ़ गया दिखाया ये जाता है बताया ये जाता है कि परल हारवर पर अटेक जापानियों ने किया लेकिन अमरीका के ही कुछ खोजी पत्रकारों ने अभी तीन-चार बरस पूर्व ये निकाल दिया और संसनी फैलादी पूरी दुनिया में कि 1941 में सेकंड वर्ड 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 शुरू करने के लिए परल हारवर पर अटेक अमरीका ने खुद ही करवाया अपने ही उपर अटेक करवाया तो फिर आप पूछो के जापानियों की थियोरी क्या थी जापान के कुछ नागरिकों को जबरजस्ती हवाई जहाज में बिठाया गया और उन हवाई जहाजों से बंबारी कराई गई तो सारी दुनिया में ये संदेश गया कि जापान ने अमरीका पर हमला बोल दिया है तो अमरीका ने उसी का बदला लेने के लिए जापान पर हमला बोला जिसमें दो एटम बंब उनों ने गिरा लिये और दो एटमबं गिराने के पहले भरपूर युद्ध लडाओं रूस, बृतेन और ये सब एक दूसरे के दुश्मन हो गए एक बाजू में मित्रदेश, दूसरे बाजू में शत्रदेश तीन साल भयंकर युद्ध चला 1941 से लेकर 1944 और 1944 में जब युद्ध धीरे-धीरे कम हुआ तो क्यों कम हुआ उसकी बड़ी इंट्रेस्टिंग स्टोरी है वो ये कि अमरीका की हत्यार बनाने वाली कंपनियों के सारे गोडाउंस खाली हो गए इसलिए शांती हो गई और शांती भी कैसी जवरजस्त हुई दुनिया में एक पीस उन्होंने बनाया वर्ड पीस कॉन्फरेंस बोला और उस वर्ड पीस कॉन्फरेंस का जो रिजल्ट निकला आउट्पुट निकला वो युनाइटेड नैशन्स बन जया और युनाइटेड नैशन्स को ये कहा गया कि भविश्य में कभी युद्ध नहीं होना चाहिए तो फिर उन्होंने एक साल की, दो साल की, तीन साल की युद्ध की लड़त के बाद अपनी मन्दी को कम कर लिया अब वो मन्दी कम हो गई फिर उसके बाद अब फिर मन्दी आ गई तो हैरान हो जाएंगे एरान और इराक का जो युद्ध हुआ वो कैसी बात से शुरू हुआ मैं आपको एक सच घटना बताता हूं वाशंगटन पोस्ट नाम का एक अखवार वो अखवार में एक दिन खबर छपी कि एरान और इराक के बीच में एक तेल छेतर है जिसको शत अल अरब कहते हैं वहाँ भयंकर तेल छुपा हुआ है खवर छपी अखवार में अमरीका के अखवार अब जैसे ये खवर छपी तो एराक की सरकार को मालूम हुआ कि हमारे देश में कोई इलाका है जहां बहुत तेल है इरान को भी लगा कि हमारा भी एक लाका है वहां पर बहुत तेख में वो इलाका था बफर जोन के लाका था बफर इस्टेट एक ऐसा इलाका होता जिसमें किसी भी देश का कबजा नहीं होता दोनों देश चाहें तो उसको समय पर इस्टेमाल कर सकते हैं लेकिन वो नो मेंस लेंड होती है ज़्यादा तर जो बफर इस्टेट होती है तो शेतल अरब में तेल छुपाएं तो एराक ने का ये हमारा है एरान ने का ये हमारा है तो अमरीका बीच में चौधरी बनके आया उसने का भई आपस में लड़ते क्यों हो तो उसने का क्या करें तो युनाइटेड नेशन्स में प्रस्ताव ले आओ तो दोनों ने का ठीक है प्रस्ताव ले आओ तो युनाइटेड नेशन्स में प्रस्ताव आया की हत्यार बेचने वाली कंपनियों के मज़े आ गए उन्होंने इराक को भी हत्यार बेचे इरान को भी बेचे धुआ धार इधर से सप्ला इरान को उधर से इराक को और अमरीका की कंपनियों ने ग्रुप्स बना लिए कुछ कंपनिया इराक के समर्थन में कुछ इरान के समर् परस युद्द चला असी लाख लोग मरें कोई फैसला नहीं हुआ कौन जीता कौन हारा फिर सिक्योर्टी काउंसिल की एक मीटिंग हुई और उसने का भई फैसला कर लो आपस में तो पहले भी हो सकता था लेकिन कहा युद्द लर लो अब कहा फैसला कर लो फैसला करने की बा तो पहले भी समझ में आती थी आदा आधा बांट लेंगे तो उन्होंने का ठीक है अब दोनों देशों के बीच तेल खुदाई का काम शुरू हुआ तो ठेका किसको मिले वो सवाल आया तो अमरीका ने हमारी कंपनियों को दे दो ठेका ना इराक को इरान पर भरोसा ना इर बिल्ली बंदर की कहानी है न वो आप जानतेरा दो बिल्ली ल草ती थी एक बंदर धा और वो एक की रोटी खाता था वो दूस्रे की भी तो वो चानी में पूरी रोटी बंदर रिखा गया बिल्ल्यों को कुछ नहीं बें वही हुआ है इरान इराक के था तो अमरीका ने का हमको दे दो धंदा तो उन्होंने का ठीक है तो दोनों अमरीकी कमपनियां जिन्होंने युद्ध के लिए हत्यार बेचे थे उन्हीं को तेल निकालने का ठीका भी मिला अब उन कमपनियों ने तेल खोदना शुरू किया मने ड्रिकिंग श सिर्फ माथा अपना पीटा कि हम पांगलों की तरह से लड़ते रहें अब यहां कुछ भी तेल नहीं तब इराक के राश्ट्रपती जिसका नाम है सद्दाम हुसें उसने का कि अमरीका ने हमको लड़वाया यह खल नायक है यह विलेल है तब से वो अमरीका के खिलाफ हो गया तो अब अमरीका कहता सद्दाम हुसें को मार दो क्योंकि वो अब अमरीका की पोल खोलता है इसलिए उसको मार दो अब वो क्या है तमाशा सारा कि सद्दाम हुसें ने वाशिंगटन पोस्त अखवार के ऊपर केस किया कि क्योंकि खवर वहां चपी थी कि यहां वहंकर तेल ह अखवार में खबर छपी थी, अखवार वाले गए और कोट में माफी मांगाए कि हमारे से गलती हो गई भी, बस किस्ता खत्म हो गोई, कोट में छोड़ दिया हूं को क्योंकि मुकदमा अमरीका की कोट में हुआ, क्योंकि वाशिंगटन पोस्ट अखवार जो है उनकी जो जुरिस्डिक्षन का वो है न हरे कखवार का अपना एरिया होता है तो वो कहते हमारा एरिया तो अमरीका है, तो गए वो केस करने, अमरीका के जजज ने उनको माफ कर दिया, भई गलती हो गई, लेकिन उनकी गलती से 80,000,000 लोग मर गई, इसकी माफी उन्होंने कभी नहीं मागई वो सारा खेल क्यों किया गया, अमरीका को मंदी दूर करनी थी, हत्यार बेचना था, तो वो सब खेल हो गया अब देखिये, मैं आता हूँ अब की घटना, अभी तीन-चार दिन पहले फिर घटना हुई है, दो तौबर धवस्त हो गए, 110 मंजिल के, अब कहा जाता है कि अत्रे कियों ने उसको तोड़ दिया, अलाकि सबूत उसके बारे में अभी तक कुछ नहीं मिला कि किस ने तोड आप पूछो के क्यों तोड़वाई मैं आपको तीन प्रशन रख रहा हूं और आप उनको ध्यान से सोचें, सबसे पहला प्रशन ये है कि जिन तौबरों को तोड़ा गया, उसके लिए जहाज अपरण किये गए, अमरीका का एक हवाई अड़ा बोस्टन, अमरीका का दूस हैं जहां भयंकर सिक्योर्टी है, परिंदा पर नहीं मार सकता है, मजाल क्या कि एक चुड़िया वहाँ पर ऐसी फटक जाए, बोस्टन और लोस अंगलिस्टों है, और वहाँ से चार-चार जहाज अपरत हो गए, और एक घंटे तक पता ही नहीं चला, अमरीका में सिक्योर पता हुए, वह अपरहन के बाद सीधे जाकर टकराए, एक घंटे तक उन्होंने उडान भरी, और एक घंटे उडान भरी सिर्फ अमरीका की एयर स्पेस में, और दूसरे देश में नहीं गए, आप जिरा ध्यान दीजे, अमरीका के ही एयर स्पेस में वह एक घंटे उड़त आप जानते हैं, जहाज उड़ता है तो वहाँ के कुछ नियम है, जहाज जब उड़ता है उपर स्पेस में तो उसकी रोड्स होते हैं, जैसे हमारे यहाँ सड़क के होते हैं, सड़क का नियम है, एक सड़क पर एक कार चल रही है दूसरे, वहाँ क्या केव्स होती हैं, पाथ चेंज करना है तो नीचे पहले टावर पर कंट्रोल टावर पो रो मैसेज देगा कि मुझे मेरा पाथ चेंज करना है तो नीचे से और्डर मिलेगा कि करो तब वो एक गुफा छोड़कर दूसरे में जाता है दूसरे से तीसरे में जाता है तीसरे से चौते में या उप परसे नीचे आता है ये सब नीचे कंट्रोल टावर से रहता आफ जरा ध्यान देना और अमेरिका के लोग कहते हैं कि हमारा सिस्टम दुनिया में हाइली ऐफ़िशेंट है कंट्रोलिंग सिस्टम उनका बहुत ऐफिशेंट है इसमें कोई दोराय नहीं है तो उनके कंट्रोल Smart Aura में बैटे हुए, हर आदमी को मालुम, हर आदमी को मालुम, कि जहाज उड़ा है और उड़कर गया है। और वो जाकर, फिर देखिए आप, कि एक जहाज जो टक्राया, जिसका दुर्श्व आपने बार बार देखा है, मैंने तो एक ही बार देखा, उसने 270 पे टर्न किया है, ऐसे, एक तरफ जा रहा है और 270 टर्न किया है, इतना टर्न जो है, कोई बहुत ही मशुहूर या बहुत एक्सपर्ड पाइलटी ले सकता है, आतंकवादी तो सवाली नहीं उठता, कोई अत्रेकी उसको टर्न करा ले प्र जा रहा था वाशिंगटन डीसी, वाइट हाउस की तरफ, 270 टर्न लेके वो घुजगया पेंटा गन में, और मैं आपको पेंटा गन की बात बता हूँ, पेंटा गन है डिफेंस मिनिस्ट्री, वहाँ पर बंस और गन्स लगे रहते हैं हमेशा, वहाँ पर चार गन्स हैं, च वो अपने आप चालू हो जाती है, और मार देती है वहीं हकाश में, तो वो गन्स क्या कर रही थी भई, और एक नहीं, चारो एक साथ फेल हो गई, मान सकते हैं, एक फेल हो गई, दो फेल हो गई, तीन फेल हो गई, चारो फेल हो गई, चारो गन्स अगर फेल हो गई, तो फ भी अगर ये अटेक हो रहा था तो टीवी वाले कैसे पहुँच गए आप ध्यान दो पहले जहाज की रिकॉर्डिंग बराबर है और दूसरे की तो खेर है तो इसका अर्थी है कि पहला जहाज अटेक करने जा रहा है तो टीवी वालों को मालूम था तो कैमरा लेके तैयार ब के बाद आया तब तो खेर मालूमी होगा उनको दोनों ही रिकॉर्डिंग विल्कुल साफ साफ है अगर पहले जहाज के टकराने की रिकॉर्डिंग नहीं होती तो मैं मान लेता ये कुछ गोटाला है गड़वड लेकिन पहले जहाज की बरावर रिकॉर्डिंग है पहला ज सोच समझ के हुआ है ये अचानक से कुछ भी नहीं हुआ मैं इसको एक्सिडेंट नहीं मानता हूं मैं इसको सोचा समझा गया अमरीका का एक्सपेरिमेंट मानता हूं अच्छा आप देखो एक और मुझे की बात जैसे ही अटेक हो गया आप जरह धुड़ो उस समय जोर्ज हूस को तो फो चुट्वी मना ने गया तो अभी महीने पर कहले चुटी मना के लटा था क्या हर मेंने चुट्वीद ऐसा की चूट्ति मना इफ भा जा अच्छा फ्लॉरिडा मेरा ऐसा अनुमान है जो चूट गया वो ये कि जॉर्ज बुश की प्लैनिंग या अमरीका की प्लैनिंग ये थी कि वाइट हाउस को अटेक कराना इसलिए उसने वाइट हाउस खाली कर दिया था पहले ही जॉर्ज बुश तो छुट्टी पे गया मान लिया लेकिन जॉर्जबुश के सब करमचारी भी नहीं थे वाइट हाउस खाली था क्योंकि तैयारी थी अटेक कराने और वाइट हाउस को अटेक कराने का अर्थ क्या है अमरीका देखिए और यूरो मैं आपको इनकी एक विशेशता लताता हूँ ये लोग ऐसे हैं जो दुनिया में कोई भी काम करते हैं तो पहले लेजिटिमेसी सिद्ध करते हैं कि ये बिल्कुल लेजिटिमेस है हम जो कर रहा हैं वो बिल्कुल सही कर रहा है तो लेजिटिमेसी सिद्ध करने में बड़े-बड़े प्लॉट रचते हैं बाद में उनको गलती हुई कि हमसे गलती हो गई। और अब परल हारवर के बारे में अमरीका के सब लोग मानते हैं, वहां के हिस्टोरियन भी कहते हैं कि वो भई हमारा ही अटेक था हमारे उपन। क्यों क्योंकि हमें लगता था कि वो जरूरी है, क्योंकि मन्दी फिर आई है, उसकी ये पूर्व भूमिका है और तयारी है। अब इस भूमिका में अमेरिका अकेले नहीं लड़ना चाहता है। नाटो नाम का एक ग्रूप हैं उसमें 17-18 देश हैं। अमरीका ये चाहता है कि ये सम मेरे साथ हैं, क्यों चाहता है? क्योंकि अमरीका ये कहता है और मानता भी है, कि मैं अकेले लड़ूँगा तो हत्यारों की खपत कम होगी, एक ही आर्मी तो लड़ेगी, अब नाटों मिलके लड़ेगा, तो अठारे गुनी बन जाएगी, और उनकी क्या है कि अमरीका के राश्ट्रपती जॉर्ज बुश ने पिछले दो-तीम दिन में एक ही अभियान किया है वो ये कि अपनी संसद में रातो रात 40 अबज डॉलर का बज़त पारिद कराया है इस्ट्राइक करने के लिए वाने हमला बोलने के लिए और हमला बोलना कहा है अफगानिस्तान पे बोलना है सूडान पे बोलना है लीबिया पे बोलना है उनका टार्गेट पहले से शिक्ष है अफगानिस्तान पे हमला बोलेंगे लीबिया पे बोलेंगे और ये सूडान पे बोलेंगे और अगर लग गया हाथ तो फिलिस्तीन पे भी बोल सकते है या ये काद किसी और देश को बोलेंगे तो उनका भूमिका ये है कि पोलराइजेशन हो जाए दुनिया में Christianity versus Islam ये वो चाहते हैं Islam एक तरफ हो जाए Islamic देश एक तरफ हो जाए Christian देश एक तरफ हो जाए दोनों मिलकर लड़ें और अच्छे से युद्ध हो समझोता करना पड़ा Second World War के पहले First World War में भी यह हुआ अभी फिर वो ही होगा हो सकता है 2-3 महीने, 4 महीने या हो सकता है साल भर युद्ध खिच जाए साल भर युद्ध के बार फिर समझोता होगा क्योंकि मेरी ऐसी माननिता है कि दुनिया का कोई भी राष्ट्र किसी दूसरे राष्ट्र को संपूर नहीं मिटा सकता जब Second World War में आप नहीं मिटा पाए तो अभी क्या मिटा लिए लेकिन इससे तबाही बहुत भयंकर होगी हो सकता एकाद करोड़ लोग मारे जाए या उससे भी जाद हमारे जाए भयंकर तवाही हो और इनको कोई दर्द नहीं है तवाही होने का उनको लगता है कि उनका काम पूरा होना चाहिए और इसमें जब तवाही होगी तो आप जान लीजे हम और आप भी नहीं बचपाएंगे ऐसा हम मानकर बैठे हों कि अफगानिस्तान पर अटेक होगा गलती से कोई मिसाइल दिल्ली की तरफ मुड़ गई तो क्या हो क्योंकि हो चुका है कई बार मैं आपको एक सची गटना बताता हूँ अभी अमरिका ने अफगानिस्तान पर थोड़े समय ताले हमला किया था गलती से उनकी एक मिसाइल चाइना के उनके उसमें चली गई थी अमबेसी ओफेट तोड़ दिया था पूरा ओफेश मर गए थे उसमें कहीं चाइना अमरिका ने बाद में माफी मांगी था तो इसका तो कोई भरोसा नहीं है कितनी ही गाइड़ेट मिसाइल्स हो कम्प्यूटर पुना लिए काम करना बंद कर दे तो कहीं का कहीं जाके टक्राती और क्या तवाही कर सकती है आप उसकी खलपना कर सकती है और अगर किसी मिसाइल में केमिकल वैपन्स उन्होंने लगा दिये तो तवाही तो और भहन करोगी क्योंकि अमरीकियों का तो चरित्र ऐसा है वियत्ताम में बहुर हुआ था आप सब को शायद याद होगा जितने बड़ी लोग है तो वियत्ताम में इन्होंने लाखों लोगों को केमिकल वैपन से मारा था लाखों लोगों को बाद में ये भी माना था हमसे गल्ती हुई थी क्योंकि निर्दोश लोग बहुत मारे गए तो जब भी युद्ध होता है निर्दोश लोग ही मारे जाते है अब अमरीका क्या कहता है ओसामा बिल लादिन हमें चाहिए भई तुमको ओसामा बिल लादिन चाहिए तो ओसामा बिल लादिन लाने के रास्ते बहुत सारे है युद्ध लड़ने का ये एक रास्ता थोड़ी है उसामा बिन लादिन को पकड़के अमरीका ले जाने के लिए बहुत स्वारे तरीके आप कोई भी तरीका इस्तेमाल कर सकते हैं लेकिन अमरीका चाहा कर भी उसामा बिन लादिन को अरेस्ट नहीं कर रहा है क्योंकि लड़ना तो उसी से है ना अब दुश्मन को यह अरेस्ट कर लेंगे फिर लड़ाई किस से लड़े हैं ऐसी सद्दाम हुसें की बात चली थी तो सद्दाम हुसें को पकड़ने के पचास तरीके थे लेकिन उन्होंने कोई तरीका नहीं अपना है सद्दाम हुसें को जिन्दा चौड़ा ताकि लड़ने के लिए कोई तो रहे सामने तो सद्दाम हुसेन भी जिंदा रहेगा ओसामा बिल्लादिन भी जिंदा रहेगा और युद्ध चलता रहेगा ताकि उनके हत्यार बिक्ते रहे तो मेरी ऐसी माननिता है कि इस समय अमरीका और यूरोप के देशों उपर अटेक किया था क्योंकि हमें उसकी जरूरत थी अच्छा मैं आपसे एक बात और कहता हूँ जो मुझे परिशान करती है जोर्ज बुश का चहरा देखा है आपने पिछले तीन चार देखा है जोर्ज बुश जो वहाँ का प्रेसिडेंट है उसका चहरा आप देखे कुछ लगता है आपको उसके चहरे कहीं से भी कुछ लगता किंचित मात्र एक लकीर दिखाई देती है उसके मात्य पे कि कुछ गड़ब है मज़े में है एक दम और इतने मज़े में आदमी वही रह सकता है जो प्लॉट बनाया हो और तो रही ली सकता है अचानक से किसी देश पर इतना बड़ा अटेक हो जाए तो हवाईया उनने लगती है चहरे की आप परवेज मुशर्रफ का चहरा देख लो हवाईया उन रही हैं उसके चहरे ऐसा लग रहा है परवेज मुशर्रफ को कि कहीं मेरे यूपर तो हमला नहीं हो रहा है तो आप परवेज मुशर्रफ का चहरा देखें एक दम सूख गया है मेरी कलपना ऐसी थी कि ये चहरा जॉर्ज बुश का भी होना चाहिए था क्योंकि जिस देश में अचानक से हजारों लोग मर गए हो वहां के राश्टपती को तो वो होना ही बहुत साम लेकिन नहीं है बिलकुल नहीं है कहीं से भी टेंशन नहीं है जॉर्ज बुश को और सिर्ज बुश क्यों कॉलिन पवेल को नहीं है जो उनका रक्षा मन्क्री है किसी को नहीं है और ये सब जो हैं मान कर बैटे हैं कि अभी एकाध हफसे में युद्ध हमें शुरू करना है उसकी भुमिका बना रहे हैं अब भुमिका एक ही बन रही है कि जादा से जादा देशों को साथ ले लें तो इसमें फाइदा पता ही क्या होगा नाटो जब साथ में आएगा तो युद्ध का खर्चा बरावर बांटा जाएगा नहीं तो अमरीका के उपर ही पूरा बोज आ जाएगा अमरीका बहुत चालाग है आप चाहें अमरीका के लिए अटेक कर सकता कोई मुश्किल थोड़ी है अफगानिस्तान को अटेक करना अमरीका के लिए तो मुश्किल नहीं है क्योंकि अफज़ानिस्तान उनके टककर का देश नहीं लेकिन अमरीका नहीं चहाता कि बोँख्यक्ता करे वो क्या किता सबको मेल जोल कर एक्षी करो तो मेल जोल से एक्षी क्या होगा कि एक्षी करने का मालो 200 अरव डॉलर का खर्चा है तो नाटो के 18 देश है जो बनाता है अमरीका, बाकी नाटो के जितने भी देश है वो उन से लेते हैं, खरीदते हैं, तो उनकी सप्लाई होगी, अब आप देखो कि खर्चा युद्ध में जब होगा तो वापस अमरीका में ही पहुँचेगा वो पैसे, नाटो के देश जितन भी खर्च करेंगे हतियार खरीदने में, वो जाएगा अमरीकी कमपनियों के खाते में, तो पैसा तो अमरीका में वापस ही आने वाला है, उसी पैसे से वो अपनी मंदी को दूर करने की योजना बनाते हैं, और जब उनकी वार इंडस्ट्री रेगुलेट हो जाएगी, तो 90 इंडस्ट्री उनकी अपने आप जिंदा हो जाएगी, तो रिसेशन उनका अपने आप जूर हो लिए, ये है तारी कहानी, और इस कहानी का एक पहलू और है, अमरीका आज परेशान है कि दुनिया में आतंकवाद है, हम तो पिछले 15 साल से परेशान है, और अमरीका आज पर होने का प्रश्टी नहीं है, वर्किंग आवर्स में नहीं अटेक हुआ है, बहुत पहले अटेक हुआ है, तो मेरा ऐसा मानना है कि अगर लाशे निकाली जाए वैसे तो मिलना बहुत मुश्किल है, दो धाई हजार लोगों से ज्यादा नहीं मरें, मैक्सिमम होंगे तो दो कश्मीर के भारतिये लोग जो मरे हैं, उनकी संख्या 25 से 30 हजार के बीच में है, जो निर्दोष हैं जो मारे गए अत्रेकी हमले में, चम्मु कश्मीर, और ये तो 25 से 30 हजार निर्दोष लोग मारे गए, अगर आर्मी ओफिसर्स की संख्या इसमें जोड ली जाए, तो आत कभी दस मरते हैं, कभी पंद्रे मरते हैं, कभी बीस मरते हैं, कोई दिन शायद बाकी जाता हो जब नहीं मरते हो, अमरीका का राश्ट्रोपती बिल क्लिंटन जब भारत आया था, तो इनी अत्रेकियों ने 36 इंग पुरा में, एक साथ 36 लोगों का मरडर किया था, और उस त तो बिल क्लिंटन को ये कहा गया, कि आप भारत से रवाना होने के पूर्व, वापस जाने के पूर्व, कम से कम पाकिस्तान को आतंकवाजी देश तो घोशित कर दो, तो बिल क्लिंटन ने का नहीं कर सकते, क्योंकि पाकिस्तान हमारा मित्र है, क्योंकि अमरीका में कोई हमारा साथ दोगे के नहीं दोगे और अगर नहीं देगा तो पाकिस्तान को आतंकवाजी देश भोशित करेंगे तो जब भारत के निर्दोष नागरिक मरते हैं तो अमरीका के लोगों के पेट का पानी नहीं हिलता उनको लगता ही नहीं है कि भारत में कोई प्रॉबलम है और जब हमारे देश में ये प्रॉबलम पीक पर था, चरम पर था जब कारगिल वार चल रहा था, हमारी आर्मी के जवान मर रहे थे तो एक बड़ा प्रशन उस समय देश के सामने था कि हम लाइन ओफ कंट्रोल पार करें कि न करें हम लाइन ओफ कंट्रोल अगर पार करतें तो शायद आतंकवादियों के सारे अड़े ध्वस्त कर देतें जो लाइन ओफ कंट्रोल के आसपास चलते हैं और अगर वो ध्वस्त हो जाते तो कुछ दिनों तक शायद हमको शांती हो जाती। लेकिन ये अमरीका ही था जो बार बार भारत सरकार को इंस्ट्रक्शन दे रहा था कि आप लाइन ओफ कंट्रोल पार मत करिये। लाइन ऐफ कंट्रोल पार करेंगे तो वार हो जाएगा वार हो जाएगा तो बहुत तबाही हो जाएगे तो एशिया में हत्यारों की भयंकर बाढ़ा जाएगी तब य हमको पाथ सिका रहा था अम्रीका शांती सांती है तो कहते हैं अफगानिस्तान आतंकवादी देश है सूडान भी आतंकवादी देश है लीविया भी आतंकवादी देश है और जरूरत पड़े तो पाकिस्तान को भी वो कह देंगे आतंकवादी देश जब ये बात हम कह रहे हैं तो अमरीका को फरक नहीं पड़ता अब उनके यहां खुद अटेक हुआ तो कहते हैं अब तो फरक परता है हमारे यहां एक कहावत है जाके पैर न फटी भिवाई वो का जाने पीर पर आई जिसके पैर फटते नहीं है वो दूसरे का दर्ब नहीं जानता अमरीका के पैर अभी फटना शुरू हुए हैं तब उनको लग रह कि आतंकवाद कितनी बड़ी समस्या हमारे पैर पिछले 12-15 साल से उसमें जल रहे हैं फटे नहीं है जल रहे हैं और वो कहता है कि कोई समस्या नहीं आतंकवाद हिंदुस्ताने तो यह इनका दोहरा चहरा आप जरा देखे हैं अमरीकियों का यूरोपियंस का दुनिया के औ आइरलेंड में आप जाओ इंगलेंड के बाजु का एक देश है आइरलेंड में जीना हराम कर रखा वहां के आतंकवाद होने साधरान लोगों का अमरीका को कोई तकलीफ नहीं कनाडा में जाओ भेंकर आतंकवाद भी चालू है लेटिन अमेरिका में तो कई देशों में आ की वालएपके असी चाहता है है नहीं तो दुनिया के दर्द का पडिकी हो रही थी कि ने अफगानिस्तान युद्ध का खाड़ा बना हुआ था अमरीका रूस दूसरे के खिलाफ लल रहे थी तो अमरीकियों ने क्या किया कि वहां के लोकल ग्रूप्स को पैसा देकर हत्यार देकर बढ़ावा देना शुरू किया और उनकी ट्रेनिंग कराई C.I.A. के लोगों से उसी ट्रेनिंग मेंसे एक एकस्पर्ट पैदा हुआ जिस का नाम है ओसामा बिल्लादिन तो पहले ये ओसामा बिल्लादिन अमरीका के कहने पर रुषियन आर्मी के उपर अटेक करता रहा और रशियन आर्मी के उपर अटेक होते होते रशिया ने एक दिन वहां से विड्रो कर लिया तो उसामा बिल्लादिन के पास कुछ काम नहीं बचा क्योंकि आपने जिस आदमी को बोतल मैंसे निकाल के जिन्न बनाया वो तो वही काम करेगा आपने उसको मारने के लिए खड़ा किया तो उसने मारा जब रूस वहां से विड्रो कर गया तो उसामा बिल्लादिन के पास कुछ काम नहीं था तो उसने उल्टे अमरीका को मारना शुरू कर दे कोई एक कहानी सुनिया ना भसमा सुर की वो उनको वरदान मिल गया तो शेंकर जी के सामने वड़ा संक़ था कि अब इसको मारा कैसे जा वरदान तो दे धिया उसको के वो मरेगा नहीं अमर है तो फिर ये भी कहा गया था कि वो सिर्पे हाथ रखेगा तब ही मरेगा तु नाचते नाचते सिर पे हाथ रखता फिर मारा उसको अमरीका का भी यही संकट कि ओसामा भिलादिन का बोतल में से जिन ने तो हिनों नहीं निकाला था ओसामा भिलादिन अपने आप कुछ भी नहीं बना और ऐसे ही सद्दाम हुसें था ऐसे ही करनल गड़ाफी है यह जितने भी बड़े आतंकवादी लीडर माने जाते हैं आज दुनिया में यह सब अमरीका के प्रॉडक्ट है अमरीका, कॉल गेट, क्लोज अप, पेपसुडेंटी पैदा नहीं करता आतंकवादी भी पैदा सकता उनके सिर्फ कंपनिया ही प्रॉडक्ट नहीं बनाती उनकी जो एजेंसिया है वो खतरनाक प्रॉडक्ट बनाती तो यह उनके प्रॉडक्ट हैं जो दुनिया भर में अभी विकरे हुएं अब उन्हीं को मारने के लिए उन्हें अभ्यान चलाना और वो अभ्यान इसलिए महस्तुका है कि दुनिया में अब कोई दूसरा तो हैनी टक्कर देने वाला एक ही है पहले रूस था तो तक्कर देता था अब रूस खतम हो गया तो कोई तक्कर नहीं है तो अपना कोई दुश्मन तो खड़ा करना ही पड़ेगा ना जब तक्कर देने वाला होता तो दुश्मन खड़ा करने की जरूरत नहीं है, जब है ही नहीं, तो सामने पहले दुश्मन खड़ा करो फिर उसको मारो, इस तरह का खेल है ये सारा का खेल, और इस खेल में पूरी दुनिया को शामिल किया है, मुझे दुख इस बात का है, कि हम को ये खेल जब दिख रहा है हमारे देश के बहुत सारे लोगों को ये खेल अगर दिखने लगे तो अपने देश के बारे में हमें हमारी भूमिका तै करनी चाहिए कि भई ऐसी परिस्थिती में हम क्या करें हमारी भूमिका क्या होनी चाहिए तो मेरा ऐसा मानना है कि हमारी भूमिका तो अपने देश के हित और स्वार्थ को देख कर ही तै होनी चाहिए अमरीका का हित और स्वार्थ हमारा नहीं हो सकता उनका हित और स्वार्थ उनके हिसाब से हमें हमारे इंटरेस्ट देखने पड़ेंगे अपने देश के हिसाब तो हमारे हित में हमारे स्वार्थ में क्या है वो हमें तै करना होगा अमरीका अपने हित और स्वार्थ में तै करता है वही हम तै करें वो हमारी भूल होगी और बहुत बड़ी भूल होगी तो as a nation एक राश्क्र की इस्थिती में हमें इस परिस्थिती पर विचार करना चाहिए और इस परिस्थिती पर विचार करके आप अपने अंतर आत्मा की आवाज सुने कोई पूछेगा कि राजी भाई कहा जाएंगे आप किस पक्ष में अमरिका की तरफ खड़े होंगे या इन की तरफ खड़े होंगे मैं कहता हूँ किसी की तरफ खड़े होने की जरूरत नहीं है आप अपनी अंतर आत्मा को सुनो वो क्या कह रही है ऐसे जहां भी कभी आपको कोई कन्फियूजन हो अपने मन में कि हम इधर खड़े हों या इधर खड़े हों कन्फियूजन लाने का नहीं अपने दिल की आवाज सुनो वो क्या कहता है मेरे दिल की आवाज ये कह रही है और ध्यान इस बात की रखने की जरूरत है कि इस पूरे एपिसोड में कहीं हमारा नुकसान ना हो जाए बहुत बड़े प्रमाने तीन नुकसान होने की बहुत बड़ी संभावना है देशों सबसे पहला नुकसान क्या होगा कि जब भयंकर वार होगा तो ये ओपेक कंट्री जो है न तेल की सप्लाई रोक देंगे और तेल की सप्लाई अगर रोकी उन्होंने तो डीजल पेट्रोल की बहंकर क्राइसिस होगे हमारा देश काफी मामले में पर मिरभर है डीजल और पेट्रोल पे स्वावलं भी हम कभी हुए नहीं होने की हमने कोशिश भी नहीं की हम हमेशा डीजल पेट्रोल के ही जीवन में बिताते रहे अपने आप अब है नहीं इतना हमारे पास और सप्लाई या तो रुकेगी या बहुत महंगा कर देंगे 30 32 बैरल तो 30 35 डालर बैरल तो अभी करी दिया उन्हें युद्ध शुरू होते वो 50 भी हो सकता 50 डालर बैरल साट भी हो सकता 100 भी हो सकता कुछ भी हो सकता और ओपे कंट्रीज के रेगुलेशन पर किसी का कंट्रोल नहीं तेल पाइदा करने वाले देश क्या policy तेख करेंगे आप उनको नहीं डिक्टेट करते तो सबसे बड़ा संकट देश में डीजल पेट्रोल का आएगा तब वैसी परिस्तिती में हमारी भूमिक अच्छा होनी चाहिए तो मैं ऐसे एक अपील करना चाहता हूँ वो ये कि अगर युद्ध शुरू हो जाए तो आप सब लोग अपने अपने वाहन खड़े करदें डीजल और पेट्रोल का पूरी तरह से बहिशता है आप अपनी कार चलाना बंद करते हैं स्कूटर चलाना जितने भी वाहन आप चलाते हैं जिसमें डीजल और पेट्रोल का खर्च होता है उसको करना पूरी तरह से बंद करें तो क्या करें साइकल से चलें साइकल चलाओ अभयान चलाएं पूरे देशन और साइकल चलाओ अभयान में कोई तकलीफ नहीं है कोई लोग ऐसा कहते हैं कि अब तक हम गाड़ी से चलें तो साइकल से कैसे चलें गाड़ी से आप चले तो आप साइकल से चल रहे है तो प्रमोशन ही हो रहा है आपका डिमोशन नहीं हो रहा है आपको मैं प्रमोट कर रहा हूँ कैसे आप साइकल से चलेंगे तो अपने स्वास्त की पक्षा करेंगे जिनको डायविटीज है वो महीने पर चलना है साइकल से डायविटीज नॉर्मल जिनको लो बीपी हाई बीपी है वो साइकल से चलना है वो एक महीने में नॉर्मल जिनको मोटापा बहुत हो गया है और उसको कम करना है वो साइकल से चलना है दो तीन महीने में नॉर्मल इनर्जी तो पैदा हो इनर्जी तो पैदा हो ही रहे लेकिन आप उसको कंजियूम ही नहीं कर तो कंजम्शन का एक रास्ता खुलेगा जब आप साइकल का पैडल चलाएंगे और साइकल अगर चलना शुरू हो जाए तो प्रदूशन खतम दूएं से मुक्ति मिल जाएगी साइकल से जब चलें तो उसके आगे एक बोर्ड लगा लें उस पे लिख हैं कि मैं साइकल से चल रहा हूँ क्यों मैं मेरे देश के स्वाभिमान की रक्षा करना चाहता हूँ इसलिए मैं साइकल की रक्षा कैसे होगी इससे स्वाभिमान की रक्षा ऐसे होगी कि जब जरतें बताएंगे आपको, कि हमारी ये ये शर्त मानो, तब हम आपको देंगे, नहीं सो नहीं देंगे, तो आप राश्ट की असमिता से समझवता करेंगे, तो स्वाभिमान को बेचेंगे, तो राश्ट का स्वाभिमान बेचने से अच्छा कुछ कष्ट करें, अपने जीव अब और उसके आगे काम है तो पब्लिक वहीकल से चले जैसे बस है ट्रेन है एक बस में एक साथ साथ लोग चलेंगे आप अकेली कार में एक ब्यक्ति चलेगा पेट्रोल का कंजम्चन उसी के हिसाँ से आप जोड़ें तो पब्लिक यूटिलिटी वहीकल जो है बस हो सकती है ट्रक हो सकता है उसमें आप चलना शुरू करें और मैं ऐसा मानता हूं कि आप सब अकोला वासियों को दिन में पाँच किलो मीटर से जादा तो कुछ काम है नहीं तो पैदल चलके यापका तो पूरा हो जाए तबी इमर्जेंसी आई तो दस किलो मीटर में आएगी तो साइकल है उसके लिए तो एक-एक साइकल आप ले लीजे अब जिनके पास है वो बहूत अच्छे लोग है नहीं है तो ले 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 फिर आप को होगे कि राजी भाई यह साइकल ले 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 तो उससे क्या एक फाइदा और होगा अगर आप साइकल लेंगे तो हिंदुस्तान में साइ इंडस्ट्री है इस कोर इंडस्ट्री में डिमांड खड़ी होगी किसकी इस्टील की इस्टील की डिमांड खड़ी होगी तो प्रोडक्शन बढ़ेगा प्रोडक्शन बढ़ेगा तो इस्टील एरिया का मंदी खतम होगा और इस्टील में मंदी खतम होगा तो 90 दूसरे उद करने के लिए साइकिल से चलने का संकल्ब करें पैदल चलने का संकल्ब करें दूसरा एक काम और करें जब भी युद्ध होता है तो अंतर राश्ट्री इस तर पर जो आयात हम कर रहे हैं उसकी भी कीमत बहुत बढ़ती है आज हम कोई चीज 10 डॉलर में खरीद रहे हैं युद आयात टोटली बंद करें जैसे हमें पाम ओयल इंपोर्ट करने की कोई जरूरत नहीं बंद करो क्योंकि युद्ध के दिनों में एक एक डॉलर बहुत कीमती होगा एक एक पाई बहुत कीमती होगा तो आप जो फालतु के आयात कर रहे हैं जैसे पाम ओयल हम इंपोर्ट कर बन करो कोई जरूरत नहीं कापड इंपोर्ट कर रहे हैं बन करो उसकी कोई जरूरत नहीं बहुत सारे ऐसे सामान हम इंपोर्ट कर रहे हैं जो शेतकारियों के द्वारा बनाए जा सकते हैं उनको बन करो जैसे दाल इंपोर्ट हो रही है आज कल बन कर दो चावल इंपोर्ट ह जालू रखो युद्ध के दिनों में सारा इंपोर्ट बन कर दो तो यह दूसरा काम और यह इंपोर्ट कैसे बन दोगा आप इन सब विदेशी चीजों की डिमांड खतम कर दो इंपोर्ट बन दो जाए क्योंकि व्यापारी इनको इंपोर्ट कर रहा डिमांड है मार्केट में डिमांड आप खतम कर दो इंपोर्ट नहीं करें तो डिमांड खतम करने या कि भारत देश में जितनी भी टेक्नालोजी बनी, कार बनाने की, या इंजन बनाने की, वो डीजल पेट्रोल आधारित है। अभी सुप्रीम कोट ने थोड़े दिन से जज्जमेंट दिया, CNG आया, कंप्रेज नेचुरल गैस आया, क्योंकि CNG अपने देश में है, लेकिन अब पता चला है कि CNG भी बहुत ज़्यादा नहीं है पूरे देश में, तो मैं तो ऐसा मानता हूँ कि युद्ध के दौरान हम सब मिलकर अगर एक अभ्यान चलाएं, मैं तो वो करने ही वाला हूँ, वो ये कि भारत के इंजन जो गाडियों में लगे हैं, चाय वो चार पयए की गाड़ी हो या दो पयए की गाड़ी हो, वो आपका स्कूटर मोटर साइकल हो या कार हो, जीप हो, कुछ भी हो, हर एक इंजन को एक ऐसी वस्तू से चलाएं जो भारत में भरपूर मात्रा में ब अच्छा माल, वो बहुत है अपने देश को, और मैंने सुना है कि महराज को सरकार के पास तो सबसे ज़्यादा, क्योंकि महराज को सरकार साथ हजार दारू की दुकाने खोलने जा रही है गाउंगा, तो ये साथ हजार दारू की दुकाने लोगों को पिलाने के लिए क्यों ख इसी को हम इंजन चलाने में वापर सकते हैं, एथिल एलकोहल से बहुत अच्छी गाड़ी चल सकते हैं, और मैंने चला के देखी, मेरे आई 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 टी के कुछ मित्र जो रात दिन कुछ प्रोजेक्ट में काम करते रहते हैं, उन्होंने एक ऐसा इंजन डिजाइन किया है, जो आपके एथिल एलकोहल से बहुत अच्छे तरीके से चल सकता, उसमें साच तका एथिल एलकोहल वापरते हैं, चालिस तका पेटरोल वापरते हैं, तो चालिस तका पेटरोल तो देश में पैदा ही होता, तो वो अम ले लें, और बाकी एथिल एलकोहल लें, और एथिल और रास्ता मेरे पास है। मैंने एक और थोड़े छेत्र में काम शुरु किया है आप जानते हैंछ स हरे गाउं में बाणु हैं। गाय है, बेल हैं, बेंस है, घोड़े हैं। और उन पशों का गोबर भी है। उनका एकसफ। कीता भी है। उसको हम कुछ भी कहें, गोबर कहें, वेस्ट कहें, मल कहें, कुछ भी कहें, उस सभी मल में एक बहुत अच्छी गैस होती है, उसको मीथेन गैस कहते है, गाय का जो गोबर है ना गोबर में मीथेन गैस है, बलत का गोबर है उसमें भी मीथेन है, ये जो मीथेन गैस है ये बह scientific experiment करते रहते हैं वहां मेरा एक वित्र है जो राद दिन कुछ experiment में लगा रहता है मैं अभी जाता रहता हूं तो अभी कई दिनों से हमारा दिमाग ये काम कर रहा है कि ये जो गाओं गाओं में मीथेन गैस है इस से चलाओ अपनी गाड़ी तो अब हमने गाड़ी चलाने का experiment तो सफलता पूरवक पूरा किया और मीथेन से बहुत अच्छी गाड़ी चलती है और हम वहां अच्छोटी गाओं में अपने केंदर की चार पहिये की गाड़ी और दो पहिये का स्कूटर दोनों मीथेन गैस से चलाते हैं एक पैसा भी डीजल और पेट्रोल हम नहीं वापरते हैं और मीथेन गैस से दोनों चलते हैं तो आप पूछोगे खर्च क्या आता है मेरा जो इसकूटर वहां मीथेन गैस से दौलता है वो इसकूटर एक किलो मीटर जब चलता है तो खर्चा मात्र उसका तेरे से चौदे पैसा आता एक किलो मीटर माथर 13, 14 मेरी चार पये की गाड़ी जब चलती है और मीथेन गैस से एक किलो मीटर तो उसका खर्चा 35 से 40 पैसा आता बस और यहाँ डीजल पेट्रोल से आप गाड़ी चलाओ एक किलो मीटर का खर्च कम से कम धाई से 3, 4, 5 रुपय तक आता मेरा तो 25, 30 पैसे में काम चल जाता अब मैंने क्या शुरू किया है यह जो मीथेन गैस है यह इसी इंजन में काम कर सकती है जो इंजन आपके पास है एक्जिस्टिंग इंजन उसमें कोई चेंज करने की जरूरत नहीं बस उसमें प्रॉबलम क्या आ रही है प्रॉबलम यह आ रही है कि वो मीथेन गैस को सिलिंडर में कैसे भरे क्योंकि ओपन है वो तो खुली हुई है तो अभी हम लोग सारा रात दिन मगजमारी कर रहा है कि इसको सिलिंडर में कैसे भरे तो मैंने एक छोटे सिलिंडर बनवाएं, छोटे छोटे, एक किलो, दो किलो के, तो छोटे सिलिंडर में भरना असान है, उसके लिए एक मशीन डिजाइन किया, वो मशीन उसी गाओं में हमने लगवाई, साले तीम चार लाख रुपए में मशीन बनके तयार हुई, उसका डि में बड़ी क्रांती हो सकती है, थे से हरे गाओं में मीथेनयाँ स्चान है, और इफरात में ह dependence, तो उनका वेस्टningar भी है, वेस्ट है तो मीथेनयाँ स्चान है, और वो वेस्ट upcoming, पड़ा हुआ है हम उसको ठीक से खड़ा खोदके ढलें, गोवार गेस के प्लांट लगा लें उसमें से मीथेन गेस का प्रोडक्शन हो वो मीथेन गेस को सिलिंडर में भर लें सिलिंडर में भरके हमारी गाड़ी में लगा लें गाड़ी उससे दोड़ना शुरू करें तो भाड़ में जाए डीजल और भाड़ में जाए पेट्रोल अपने को क्या लेना जोना दून तो ये युद्ध अगर आया तो मेरी तैयारी इस बात की है कि हम इस दिशा में काम करेंगे अपने को ना अमरीका के साथ जाना है ना इसलामिक देशों के अपने को अपना रास्ता बनाना है और अपना रास्ता इसी में से बनेगा कोई लोग कहते हैं कि राजी भाई आप क्या मानते हैं मैं उनको कहता हूँ कि हमें अमरीका से आगे जाना है हमें ये इसलामिक देशों से भी आगे जाना तो अगर उनसे आगे जाना है तो नया रास्ता बनाना होगा उनके रास्ते पर चलकर आप उनसे आगे नहीं जाकर अगर आप उनको फॉलो कर रहे हैं तो उनके पीछे ही चलेंगे अगर आप उनको बाइपास करेंगे तो आप उनसे आगे निकलेंगे तो ये बाइपास कैसे करेंगे अब तक हम उनको फॉलो कर रहे हैं डीजल पेटरोल की टेकनोलजी को ही अपने देश में इंपोर्ट करके ये तो हमने फॉलो किया अब इसको बाइपास कैसे करेंगे डीजल पेटरोल की टेकनोलजी को हटाओ मीथेन गैस की टेकनोलोजी को लाओ तो बाईपस कर लेंगे और हर एक गाओं में मीथेन गैस है तो मैं तो सपना देखता हूँ कि हर एक गाओं में एक मीथेन गैस का पंप हो जाए और उस पंपे मीथेन गैस बरना शुरू हो जाए तो गाड़ियों में सिलिंडर लगा दिये जाए जैसे हम डीजल पेट्रोल भरते हैं वैसे सिलिंडर फिट रहे हैं उनमें मीथेन गैस भरो आगे चलो दूसरा भरो आगे चलो तो CNG गैस के पंप खड़े करने में सरकार को अब जो डॉलर का खर्च है मीथेन गैस के पंप खड़े करने में ये खर्च नहीं आएगा और अगर ये काम हम कर पाए तो हर एक गाउं के काश्तकारों को कोटी पती बनने का रास्ता खुल जाएगा कैसे बनेगा काश्तकार कोटी पती ऐसे ही तो बनेगा कि जो उसके पास कच्चा माल है उसको भाव दिलवा दो तो कोटी पती होगा उसके पास गोबर सबसे जादा मात्रा में क्योंकि 22 करोर पशू है उसके पास मुफ्त का पड़ा हुआ है कोई उसको पूछता नहीं है उसी की कीमत लगा दो और इतनी लगा दो कि जब मीथियन गेस से गाड़ी दोड़ने लगे तो गोबर का भाव 50 रुपए किलो तक पहुंच जाए लगा दो तो देखो काश्तकार बढ़ता है कि नहीं बढ़ता है तो अपने देश के लिए इसमें से क्या रास्ता निकलता वो ये निकलता तो इसमें मैं फिर रिपीट करना चाहता हूं कि युद्ध अभी होगा ये नहीं रुकेगा क्योंकि अमरीका बिलकुल आमादा है अमरीका को मंदी दूर करने है वो अटेक करेगा उर्फ अटेक को रिटेलियेट करने के लिए इसलामिक देश एक होंगे उनमें हो सकता है दो तीन देश अमरीका के साथ जाए बाकी सब एक साथ होंगे ये भयंकर चलेगा इस भयंकर युद्ध में करोणों लोग मारे जा सकते हैं करोनों लोग मारे जा सकते हैं, उनमें आप कभी अफसोस नहीं करना कि आपके कोई भाई बंद मरे, क्योंकि अमरीका में जो रह रहे हैं, उनके मरने की चांसे सबसे ज़्यादा है, तो मैं तो आपको कहता हूँ कि चिट्टी लिख दो तुरंता, आपके जितने रिष्टेद जिनको मारेगा, उनके पास भी अमरीका को मारने की शक्ती है, वो कमजोर नहीं है, और उनको अमरीका की ही कमपनियों से वो शक्ती मिली, तो मारेंगे वो भी अमरीका को, तो अमरीका के भी कई देश, कई शहर निशाने पर हैं, यूरोप के भी शहर निशाने पर हैं, और आजाओ जल्दी नहीं तो गए काम से और काम से कैसे जाएंगे वैसे काफी काम से तो चले गए अमरीका में मंदी है मंदी में 66,000.com कंपनिया बंद हो गई तो सवालाख हिंदुस्तानियों को निकाल बाहर किया है और उनका वीजा रिन्यू नहीं हो रहा है और वो तो कह रहा है कि भाग जाओ आप जल्दी से हिंदुस्तान अब यहीं लालच में है जो वहाँ पड़े हुए है वह इस लालच में कि शायद कल नौकरी मिल जाए परसो काम है अपने काम की कुछ कम ही है क्योंकि जब यह सिस्टम चलेगा ना तो टेक्नालोजी बनेगी टेक्नालोजी बनेगी डिमांड खड़ी होगी तो सप्लाई साइड लानी पड़ेगी तो कई प्रड़क्शन यूनिट लगानी पड़ेगी उसको कौन चलाएगा यही कई रिसर्च शुरू होती है इन्नोवेटिव तो वो पचासो रास्ते खोलती है दुनिया एक रिसर्च शुरू होती है बहुत सारे रास्ते कुलते हैं तो अपने लिए भी रास्ते उसमें से खुलेगी तो जब युद्ध हो तो हमें हमारे देश के लिए स्वाभिमान की और स्वाविमान की रक्षा करने के लिए हमें संकल्प लेना होगा और वो संकल्प ये कि जैसे ही युद्ध शुरू हो मैं आप सब से विनम्र निवेदन कर रहा हूँ डीजल पेट्रोल का खर्च बिलकुल खतम करें जो गाड़ियों से चल रहा है वो साइकल पे आ जाए साइकल वाले साइकल से चलें नहीं तो पैदल चलें जितना साइकल और पैदल चलने का काम आप करेंगे डीजल पेट्रोल का कंजम्शन उतना ही कम होगा और ये संदेश अगर अकोला शहर से गया तो मुझे बहुत खुशी होगी अकोला शहर अगर ये संदेश दे पूरे देश को कि जैसे ही युद्ध शुरू हो अकोला में हजारों हजारों लोग साइकल पर आ गए हजारों हजारों लोग पैदल आ गए तो सारा देश देखेगा कि देखो ये Aqola वाले इतिहास बनाistic आप बनाये इतिहास आपके सामने बहुत अच्छा मौका है ये मौके बार बार नहीं आते इतिहास में नाम गर्ड करा लीजे कि जब तीसरा विश्विर्द हुआ था तो Aqola के नागरिकों ने इतिहास बनाया था और वो इतिहास यही, कि हम हमारे सुखस विदाओं को छोड़ कर साइकल से चलेंगे, पैदल चलेंगे, देश के स्वाविमान की रक्षा करेंगे हम स्वाविमान की कीमत पर अपने सुखस विदाओं में नहीं फथेंगे तो एक तो डीजल पेट्रोल का वहिशकार, दूसरा मैंने कहा, जो इंपोर्टिट चीज़े हम ले रहे हैं, उनका भी वहिशकार, बहुत सारी इंपोर्टिट वस्तुएं हमारे घर में हैं, उनको मत खरी दियेगा, और ऐसी अमेरिकन कमपनियों की वस्तुएं तो वो तो बि सप्लाई करेंगे, वो क्या चाहेंगे, हिंदुस्तान में माल विक्री बढ़े, माल विक्री बढ़े तो यहां से डॉलर्स मिले, डॉलर्स मिले तो अमरीका की आर्मी को सप्लाई करें, क्योंकि युद्ध के समय में पैसे की कमी पढ़ती है, तो वो यहां से सप्लाई साइ पहले तोड़ते हैं, एक अच्छा जो कमांडर होता है ना आर्मी का, वो क्या करता है, दुश्मन को कहां से रसद मिल रही है, पहले वो लाइन तोड़ते हैं, तो भारत में से यह जो सप्लाई लाइन बनी हुई है, इसको आप तोड़ दो, सप्लाई लाइन कहां से बनी कोका कोला की विक्री से बनी हुई है जितनी अमरीकी कम्पनियों का माल विक्राय पैपसी कोका कोल गेट या प्रॉक्टर एंड गेंबल रेकेट एंड कॉलमें ये कम्पनिया सप्लाइ लाइन हैं हमारे यहां से उनके लिए वो आप तोड़ दो और उसके इस्थान पर जो क्योंकि इंटरनेशनल लेवल पे हार्ड करेंसी वो ही है आज हमारे पास हम कह सकते हैं 45 बिलियन डॉलर है लेकिन युद्ध के दोरान हो सकता वो 10 साबज डॉलर ही रह जा बहुत तेजी से खर्च होता पैसा आता नहीं है पैसा ब्लॉक हो जाता तो उस परिस्तिती में दे कि अकोला वासी इस संकल्प में खरे उतरेंगे मैं बीच बीच में ख़वर लेता रहूंगा कि अकोला के निवासियों ने युद्ध के समय देश के स्वाभिमान की रख्चा करने के लिए क्या किया अब मेरा आपसे निवेदन है कि आप सब खड़े हो ही रहे हैं तो हम सब संकल्प लेकर खड़े हैं आज हम सब संकल्प करें कि युद्ध की परिस्थिती अगर बनेगी तो राष्ट के स्वाभिमान की रख्षा करने के लिए अपने जीवन की सुख सुविदाओं में जितना संबब होगा कटोती करेंगे और जितना संबब होगा राष्ट के स्व उजबाहत सामने करिए और मेरे पीछे-पीछे संकल्प करिए, मैं संकल्प करता हूँ कि किसी भी युद्ध की इस्थिती में अपने राश्ट्र के स्वाभिमान की अंतिम समय तक रक्षा करूँगा, इसके लिए अपने जीवन में जो भी कश्ट उठाने पड़ें, उन्हें उठाने की पूरी कोशिश करूँगा, अन्य दूसरों को इसी संकल्प के लिए प्रेरित करता रहूँगा, अभी मैं बोलूँगा भारत माता की, आप बोलेंगे जय, तीन बार बोलेंगे, भारत माता की, भारत माता की, भारत माता की, हम सब ईश्वर से प्रार्थना करें, कि युद्ध में भले ही कोई जीते या हारे, लेकिन मानवता की विजय हो, क्योंकि हम तो मानवता की ही बात झाल झाल